तमिलनाडु के class11 की हिस्ट्री की जा रही थी। पहला चैप्टर कंप्लीट हो गया था, दूसरा चैप्टर भी कंप्लीट हो गया था। तीसरे चैप्टर में हम हर चैप्टर में तीन लेक्चर्स लेकर आ रहे हैं, तो तीसरे चैप्टर में दो लेक्चर आ चुके हैं, आप उनको देख लीजिए। और जो ये वाला लेक्चर है वो तीसरे चैप्टर का थर्ड एंड लास्ट लेक्चर है। पिछले दो लेक्चर में हमने महाजनपद किया था और उसके बाद जैनिज्म किया था, चारवाक फिलोसफी की थी, लोकायत किया था और आजीविका सेक्ट किया था। ये सारे हो गए थे। अब ये जो थर्ड वाला लेक्चर है इस चैप्टर में, इसमें हम पूरा का पूरा बुद्धिज्म कवर कर लेंगे। हालांकि तीन चार पेजेज ही हैं, लेकिन ये लेक्चर लंबा खींचेगा क्योंकि बुद्धिज्म में आपको बहुत यहाँ पे जो है मैं आपको वैल्यू एडिशन कराऊंगा, ताकि कल को जब मैं आपको artandculture पढ़ाऊँ तो आपका जो है फाउंडेशन स्ट्रांग रहे, आपको चीज़ें समझ में आए। याद करा दूं फिर से कि चैप्टर जो था, मतलब आपका जो चैप्टर नंबर थ्री है उसका नाम है Rise of Territorial Kingdoms, जिसमें कि हमने महाजनपद पढ़ा था, और New Religious Sects जिसमें कि हम जैनिज्म, बुद्धिज्म, आपका चारवाक फिलोसफी वगैरह कर रहे थे। वहीं पे हमारा बुद्धिज्म जो है New Religious Sects में एक है, जिसको हम इस लेक्चर में पूरा कंप्लीट करेंगे। तो ये हमारा टॉपिक 3.6 बुद्धिज्म। एक इंट्रोडक्शन ले लीजिए कि ये जितने जो आपके हेटेरोडॉक्स रिलीजन या सेक्ट आए थे उसमें सारे तो देखिए कमज़ोर पड़ के बाद में, लेकिन बुद्धिज्म ऐसा जो था वो उस टाइम पे बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो गया। बाकी सारे को बुद्धिज्म ने थोड़ा जो है कहीं ना कहीं दबा दिया। इसकी खासियत ये थी कि बुद्धिज्म को, जैसे आपको पता है जैनिज्म को जो किस लोगों ने अपनाया था, जैनिज्म को जनरली ट्रेडर्स, मनी लेंडर्स जो थे बिजनेस करने वाले लोग, ऐसे लोगों ने पनाह दी थी, पेट्रोनाइजेशन दिया था। बुद्धिज्म को किसने दिया? बुद्धिज्म को ही बहुत, बुद्धिज्म को भी बहुत पावरफुल लोगों ने दिया, लेकिन बुद्धिज्म को जनरली रूलर्स ने दिया, जैसे अशोक हो गए, है ना, कलिंग के राजा हो गए, ऐसे लोगों ने दिया था। साउथ में भी बल्कि कुछ राजा हैं जिन्होंने बुद्धिज्म को पेट्रोनाइजेशन दिया था, बहुत लोगों ने दिया था, ठीक है, राजाओं ने दिया था। तो patronise by various rulers, that's why it became a very powerful religion. क्योंकि स्टेट की, इनफैक्ट आप जब देखेंगे कि अशोक ने एक धम्म की पॉलिसी अपनाई, वो उसकी स्टेट पॉलिसी थी, उसके राजा के शासन करने की पॉलिसी थी, स्टेट पॉलिसी थी। लेकिन वो जो अशोक का धम्म जो स्टेट पॉलिसी था, वो उसका जो आइडिया था वो बुद्धिज्म से लिया गया था। तो इतना जो बुद्धिज्म को पैट्रोनाइजेशन मिला किंग वगैरह से, स्टेट पॉलिसी वगैरह में आ गया, तो बुद्धिज्म हमेशा रहा क्या इंडिया में? नहीं, ऐसा नहीं है। अपने ओरिजिन के लगभग एक हज़ार साल बाद, नियरली वन मिलेनियम के बाद, बुद्धिज्म जो था आपके कंट्री में ऑलमोस्ट ख़त्म हो गया, बहुत कम हो गया। लेकिन बुद्धिज्म जो यहाँ से निकल के आपके साउथ ईस्ट एशिया में गया और बाकी ईस्ट एशियन कंट्री में गया, चाइना हो, जापान हो, कोरिया हो, आपके जो साउथ ईस्ट एशिया के कंट्रीज़ हैं कई सारी, इंडोनेशिया वगैरह में भी बुद्धिज्म है इनफैक्ट, और थाईलैंड वगैरह में तो बहुत ज़्यादा है। तो ये सारी कंट्री में, बर्मा में देख लीजिए, ये सारी कंट्री में बुद्धिज्म फैल गया, इंडिया से ख़त्म हो गया ऑलमोस्ट इस एक हज़ार साल तक। इंडिया से ख़त्म होने का क्या कारण है, नहीं कारण है, वो लास्ट में चैप्टर के बहुत डिटेल में है, तो उसको आराम से पढ़ लेंगे, अभी रहने दीजिए। लेकिन इतना बात इतनी जान लीजिए कि जब ये बी आर अंबेडकर आते हैं तो वो दलितों का इंडिया में देखते हैं कि कंडीशन बहुत बुरी है, तो उनका जो रुझान है एक अपने बुद्धिज्म की तरफ हो जाता है और कई लोगों को वो बुद्धिज्म में कन्वर्ट कराते हैं। तो ये जो मिड आपका ट्वेंटियथ सेंचुरी है, है ना, नाइनटीन हंड्रेड के ट्वेंटी हंड्रेड के बीच में लेके जो काल आया था आपके इंडिपेंडेंस मूवमेंट के दौरान, उस टाइम पे बुद्धिज्म का फिर से इंडिया में रिवाइवल होता है और अभी हमारे कंट्री में कई लोग बुद्धिज्म फॉलो करते हैं।
मत, इसका मतलब ये नहीं है कि इंडिया में कोई मेजर रिलीजन है बुद्धिज्म, वो हिंदुइज्म में ही कहीं ना कहीं अब अमलगेमेट हो गया, जस्ट लाइक जैनिज्म। तो चलिए अब सबसे पहले ये पढ़ते हैं कि बुद्ध भगवान की ज़िंदगी क्या थी, कैसे कैसे उनकी ज़िंदगी कहाँ कटी और उनके बीच में उन्होंने क्या क्या किया। बुक पढ़ने के पहले बहुत ज़रूरी है कि आप थोड़ा विकीपीडिया पे ये जान लें कि यह शाक्य रिपब्लिक क्या था। मैंने पहले ही बोल दिया कि रिपब्लिक था। मैंने आपको बताया था कि महाजनपद के पीरियड में कई ऐसे थे किंगडम जो कि एक तो एब्सोल्यूट मोनार्की थे, ऐसे भी थे, और कुछ में क्या था, ऑलिगार्की था, कई राजा मिलकर डिसीजन लेते थे, है ना। तो उसमें से शाक्य जो था, शाक्य देखिए वो ऑलिगार्की था, ठीक है। ये एक देखिए शाक्य गणराज्य था, है ना, ये ऑलिगार्की था, इंडिपेंडेंट था। ये कहाँ था इसके बारे में बहुत ज़्यादा डिबेट है, लेकिन फिर भी शाक्य गणराज्य को ऑलमोस्ट माना जाता है। पहले कब था ये तो जान लीजिए, 1000 बीसी के आसपास, फर्स्ट मिलेनियम बीसी में। और यहीं पे जो है आपके गौतम बुद्ध भी चूंकि उसी टाइम पे आए थे आपके 500 600 बीसी के अराउंड, तो वो भी जो है शाक्य गणराज्य थे। और शाक्य गणराज्य का सबसे सबसे कोई फेमस आदमी है तो गौतम बुद्ध ही थे। तो ठीक है, शाक्य गणराज्य का कैपिटल कहाँ था, वहाँ पे मेन डिबेट है। कैपिटल था इसका कपिलवस्तु में। इंडिया के लोग बोलते हैं कि कपिलवस्तु जो है आपका जो उत्तर प्रदेश का पिपरवा, ये पिपरहवा नाम का जगह है, वहाँ पे लोकेटेड है। नेपाल के लोग बोलते हैं कि नहीं, कपिलवस्तु जो है नेपाल के, ये देखिए तिलारू, ये क्या लिखा हुआ है, तिलाउरो, तिलाउरा कोट, तिलाउरा कोट नेपाल में है, वहाँ पे लोकेटेड है। एनीवे, आप ये समझ सकते हैं कि उत्तर प्रदेश और नेपाल के बॉर्डर में हिमालयन एरिया में ये लोकेशन है लोकेटेड कपिलवस्तु, जो कि कैपिटल है कहाँ का, कैपिटल है शाक्य गणराज्य का, शाक्य रिपब्लिक का, शाक्य ऑलिगार्की का। ये इंडिपेंडेंट भी बोले जाते हैं, कई जगह ये भी बोला जाता है कि कौशल वाला जो हमारे इंडिया वाला था किंगडम, उसके अंदर ही कहीं ना कहीं आते थे। ये गौतम बुद्ध जो थे उनके पिता का नाम शुद्धोधन था, मा, माता का नाम माया देवी था, है ना। और शुद्धोधन जो थे शाक्य गणराज्य के एक टाइम पे इलेक्टेड लीडर थे। तो पूरा जो गणराज्य था, ऑलिगार्की था, उसके जो इलेक्टेड लीडर थे शुद्धोधन, उन्हीं के बेटे आपके सिद्धार्थ थे। बचपन में सिद्धार्थ, बाद में उनको देखिए सिद्धार्थ गौतम भी बोला जाता है। और यहीं पे आप जान लीजिए कि इनको शाक्य मुनि भी कहा जाता है। क्यों? क्योंकि ये शाक्य क्लैन से बिलोंग करते थे और मुनि मतलब कि सेज, ऋषि, है ना, तो इसीलिए उनका नाम जो है शाक्य मुनि भी दिया जाता है। और ये जो शाक्य थे इनका वर्ण क्या था ये भी याद रखिएगा, ब्राह्मण नहीं थे ये लोग जो थे, चूँकि रूलिंग थे तो ये लोग क्षत्रिय थे। तो कहा जाता है कि क्षत्रिय जो है थोड़े बहुत नाराज़ थे ब्राह्मण से, इसीलिए अलग अलग इन्होंने धर्म बनाना शुरू कर दिया। अगर आप मैप पे देखना चाहें तो देखिए उत्तर प्रदेश का पिपरहवा यहाँ पे है और नेपाल वाला एरिया जो भी था उसका प्रोनाउंसिएशन देखने की जरूरत नहीं है, ये वाला जो एरिया है यहीं पे लोकेटेड है आपका, आपका क्या, कपिलवस्तु, है ना। कपिलवस्तु किसका कैपिटल था? शाक्य रिपब्लिक का। देख रहे हैं ना कितना झगड़ा है, एकदम बॉर्डर पे लोकेटेड है, तो थोड़ा एस्टिमेशन में प्रॉब्लम आई है आर्कियोलॉजिकल एविडेंस से। लेकिन एक बात है कि इनका जन्म हुआ था कपिलवस्तु के आसपास से, उनकी मदर जो थी ट्रेवल, ट्रेवल कर रही थी, अपने मायके जा रही थी, तो वहीं पे उनका लुम्बिनी गार्डन, एक लुम्बिनी नाम की जगह है, वहाँ पे जन्म हुआ था। ये पक्का है कि कपिल वस्तु तो चलिए कन्फ्यूज़न है कि उत्तर प्रदेश और नेपाल किसके बीच में है, लेकिन जो जन्म हुआ था उनका वो हुआ था लुम्बिनी में। वो भी देखिए कपिल वस्तु के आसपास की ही जगह है, शाक्य गणराज्य की ही जगह है, लेकिन वो जो था लुम्बिनी जो था वो नेपाल में लोकेटेड है। उसका पता इसलिए चलता है कि बाद में अशोक वहाँ जब जाते हैं, गौतम बुद्ध वगैरह के डेथ के बाद कई सालों बाद जाते हैं, तो बोलते हैं कि लुम्बिनी में ही देखिए आपके मतलब गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था, तो लुम्बिनी के लोगों को वो टैक्सेस टैक्स से फ्री कर देते हैं। वो वहाँ पे आपको कहाँ पे मिलेगा? नेपाल का मैंने आपको मैप पढ़ाया था इंडिया नेपाल रिलेशन में, तो मैंने सारे आपको प्रोविंस भी बताए थे। नेपाल का प्रोविंस नंबर जो फाइव बना है नए कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से, उसमें एक जिला है रूपनदेही, रूपनदेही डिस्ट्रिक्ट है, वहीं पे लुम्बिनी है। 563 बीसी में इसी जगह पे क्वीन महामाया देवी जो हैं, तो उन्होंने जन्म दिया था सिद्धार्थ गौतम को। देखिए लुम्बिनी को वर्ल्ड हेरिटेज साइट बना दिया यूनेस्को ने 1997 में, आपको जानने की ज़रूरत है। और नेक्स्ट जो चीज़ बताना चाह रहा हूँ यहाँ पे पिलर ऑफ अशोका बताना चाह रहा हूँ। लुम्बिनी में जो है अशोकन पिलर और उसके इंस्क्रिप्शन मिलते हैं। वहीं देखिए रूपंदेही में अशोक के पिलर और इंस्क्रिप्शन मिलते हैं। वहाँ पे उन्होंने लिखा है कि यहाँ के लोगों को जो है हम टैक्स नहीं लेंगे। अगर आप देखना चाहें तो ये देख रहे हैं आप, ये पिलर है और उसी के ऊपर देखिए ये इंस्क्रिप्शन लिखा हुआ है। क्योंकि यहाँ पे गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था तो लोगों को टैक्स नहीं मतलब बोला अशोक ने कि हम लेंगे। बाकी ट्रांसलेशन देखिए तो देवनम पियना, देवनम पिया पियादासी किसका नाम था आपको पता है ना? अशोक का नाम था। उन्होंने खुद के लिए एक नाम चुना था, देवनम पिया और पियादासी। तो अशोकन इंस्क्रिप्शन है, टैक्सेशन फ्री करने की बात है क्योंकि यहाँ पे गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था। अब आपने आराम से थोड़े डिटेल में सारे लोकेशन देख लिए, आपका आपको जो है चीज़ें आप समझ में आएंगी। तो लाइफ ऑफ बुद्ध पढ़िए, गौतम बुद्ध कहाँ जन्म हुआ था? एज इनका बचपन का नाम क्या था? सिद्धार्थ था, है ना। और जन्म कहाँ हुआ था? शाक्य क्लैन में हुआ था, वो सब बता दिया। और इनके पिता का नाम क्या था? शुद्धोधन था। और मम्मी का नाम क्या था? महामाया था। माता का नाम महामाया था। होता क्या है, एक चीज़ आपको याद रखनी चाहिए कि महामाया को जब ये प्रेग्नेंट थी और जो सिद्धार्थ इनके पेट में थे, तो उस टाइम पे एक ड्रीम आता है कि उनके पेट में क्या आ रहा है, एक वाइट एलिफेंट आ रहा है जिसके कि सिक्स टस्क हैं, छह दांतों वाला हाथी जो है इनके वोम्ब में, इनके पेट में आ रहा है। तो जो प्रोफेसी करने वाले लोग थे उन्होंने बोला कि आपका जो बच्चा ये होने वाला है बहुत खास होने वाला है, या तो वो यूनिवर्सल एम्परर बनेगा, मतलब पूरी दुनिया का राजा बन जाएगा, या फिर वो यूनिवर्सल टीचर बन जाएगा। इन दोनों में से कोई चीज़ें तो बन के रहेगा। देखिए, इधर he will become a universal emperor और यूनिवर्सल टीचर। कैसा दिखता है ये इमेज? कई जगह पे एक्चुअली बुद्धिस्ट के जो साइट हैं, आपको आप जब वहाँ जाएंगे तो वो इमेज आपको देखने के लिए मिलेगा। तो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ वो पेंटिंग। ये देखिए, ये क्वीन महामाया देवी हैं, उनकी माता हैं, प्रेग्नेंट हैं, सो रही थी और उनको दिखता है कि एक जो है ऐसा एलिफेंट उनके पेट में आ रहा है, और इसीलिए लोग प्रोफेसी करते हैं कि आपका बच्चा बहुत खास होने वाला है, वाइट एलिफेंट है।
देखिए मैपिंग कराने से कितना फ़ायदा होता है। नेक्स्ट बात ये बताई हुई है कि महामाया ने सिद्धार्थ को जन्म कहाँ दिया था। सिद्धार्थ को हर पेरेंट्स होम में जन्म दिया था, मतलब अपने मायके में जन्म दिया था। और वो कहाँ हुआ था? एक पार्क है जिसको लुम्बिनी पार्क अब बोला जाता है, यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट वगैरह बन चुका है वो। तो आपका जो पार्क है लुम्बिनी में, वो कपिलवस्तु के ही पास था। तो कपिलवस्तु उनका हुआ ससुराल, जहाँ इनके पति रहते थे शुद्धोधन। ये जा रही थी अपने मायके पास में ही लुम्बिनी के पास, वहीं लुम्बिनी के आसपास जो पार्क में देखिए इनका जन्म हुआ था सिद्धार्थ का। मैप मैंने आपको दिखा दिया है तो फिर से दिखाने की जरूरत नहीं है। प्रोविंस नंबर फाइव, राइट, आप डिस्ट्रिक्ट खुद याद करके देखिए। तो जब इनके पिता शुद्धोधन पूरे गणराज्य के चीफ थे तो इनकी जो परिवार में जो इनके था बहुत लग्जरी था, ये एक रॉयल प्रिंस थे। तो इन्होंने कभी गरीबी, भूखमरी ये सब चीज़ें देखी नहीं थी। अपने जो रजवाड़े का मतलब जो उनका जो किला था उसके बाहर गए ही नहीं थे। इनके माता पिता ने इनको कुछ दुनिया की असलियत दिखाई ही नहीं। एनीवे, इनकी शादी हुई तो इनकी पत्नी का नाम यशोधरा था, ठीक है। और जब बेटा हुआ तो बेटा का नाम राहुल था, एक ही संतान राहुल जो बेटा था इनका, और पत्नी का नाम यशोधरा था, ठीक है। एक बार क्या होता है कि अपने वो चैरियोट में बैठ के बाहर जो है भ्रमण कर रहे थे, तो जो चीज़ें उनके माता पिता उनको नहीं दिखाना चाहते थे वो उन्होंने देख ली। चार चीज़ें देखी उन्होंने, याद रखना है, चार चीज़ें देखी उन्होंने पैलेस के बाहर। एक उन्होंने बुजुर्ग आदमी को देखा, ओल्ड मैन को देखा, एक बीमार आदमी को देखा, सिक मैन को देखा, और एक कॉप्स को देखा, मतलब लाश को देखा। ये पहले तीन चीज़ें हो गई। तीनों चीज़ों में उन्होंने दुख देखा कि इंसान जो है बूढ़ा होता है, बीमार होता है और मर जाता है, ये दुनिया की सच्चाई है। लेकिन साथ ही साथ उन्होंने उसी अराउंड, उसी चैरियोट राइड में एक रिलीजियस मेंडिकेंट, मतलब कि एक जो है एसेटिक को देखा, और उनको देखकर उसको लगा, उनको लगा कि ये जो एसेटिक है जिसने दुनिया को छोड़ छाड़ दिया है, इसके तो कोई दुख नहीं है, ये बड़ा एकदम सा हैप्पी सा है, इसको किसी चीज़ से कोई मतलब नहीं है। तो ये चीज़ें जो हैं उनको इम्प्रेस कर गई कि ये दुनिया में दुख है, बुढ़ापा है, बीमारी है, मरना निश्चित है, लेकिन जो एसेटिक है वो इन चीज़ों से फ्री रहता है। तो इसका उनके जो है मानस पटल पे, दिमाग पे बहुत गहरा प्रभाव पड़ा। तो उन्होंने सोचा कि ये मैं बड़ा एक किले में रह रहा हूँ, मज़े कर रहा हूँ, पैलेस में रह रहा हूँ, तो उनको बड़ा ग्लानि हुई, बड़ा गिल्ट आया कि लोगों की मिजरी तो बहुत ज़्यादा है, लोग तो बहुत परेशान हैं। तो इसी कारण उन्होंने एक दिन रात में, है ना, रात में घर छोड़ दिया, अपना पैलेस छोड़ दिया और बाहर निकल गए एटर्नल ट्रूथ की तलाश में, निरंतर चिर निरंतर सत्य की तलाश में निकले थे वो। और यहाँ हमें जानना है ऑब्जेक्टिव के लिए कि एक वो निकले भी थे तो अपने मतलब घोड़े पे, चैरियोट पे निकले थे, और उसको पुल कौन कर रहा था, उनका घोड़ा फेवरेट घोड़ा था, कंठक नाम था घोड़ा का। याद रखिए, घुड़सवार नहीं बोल रहा ना मैं चैरियोट राइडर बोल रहा हूँ यहाँ पे, राइडर तो वो खुद थे। कंठक था उनका घोड़ा जो चैरियोट में बंधा हुआ था, और जो चैरियोट चलाने वाला था, अब देखिए ये जो चलाने वाला था, रथ चलाने वाला, वो कौन था, चैरियोटर कौन था, चन्ना। छन्ना या चन्ना बोल सकते हैं आप। तो कंठक घोड़ा और चन्ना जो है घोड़े को चलाने वाला चैरियोट राइडर, और उस पर बैठ के बुद्ध भगवान अपने पैलेस से निकल गए, सिटी से निकल गए। और निकलने के बाद उन्होंने क्या किया, अपने बाल वाल कटवा लिए और जितने भी गारमेंट्स थे, ज्वेलरी लगी हुई थी उनके शरीर पे, सब कुछ निकाल के फेंक के उन्होंने अपने फादर को जो है भिजवा दिया कि मैं जो अब मेंडिकेंट बन गया हूँ, एसेटिक बन गया हूँ, मुझे इन चीज़ों की कोई ज़रूरत नहीं है।
ये जो चीज़ है घोड़े पे सवार होकर बाहर निकलना सत्य की तलाश में आधी रात में, इस प्रोसेस को बुद्धिज्म में महाभिनिष्क्रमण बोलते हैं, महाभिनिष्क्रमण बोलते हैं, या मतलब इसका इंग्लिश में ट्रांसलेशन करेंगे तो ग्रेट गोइंग फॉर्थ। ओके, मतलब ग्रेट गोइंग, यहाँ से हम निकल रहे हैं, यहीं से शुरुआत होगी धम्म की, महाभिनिष्क्रमण बोलते हैं इनको। वहाँ पे भिनिष्क्रमण नहीं लिखा होता है ना, भिष्क्रमण लिखा होता है, महाभिनिष्क्रमण बोलते हैं। मैं इसलिए मैं बार बार उच्चारण में भिनिष्क्रमण बोल रहा था, भिनिष्क्रमण बोलते हैं, ग्रेट रिनाउंसिएशन भी इसको बोल सकते हैं आप। ये जो निकले थे, इसकी जब मूर्ति वगैरह बनाई जाती है तो जो देखिए ऐसे तो आप देख रहे हो कि ठीक है घोड़ा है और मतलब जो निकले यहाँ से अपने बाल देख रहे हो यहाँ पे काट रहे हैं ना, तो ये सारे प्रोसेस हैं, ये घोड़े से निकले, ये तो पेंटिंग है, लेकिन जो आपके स्कल्पचर वगैरह में दिखती है वो ऐसे दिखती है। देखिए एक घोड़ा दिख रहा है आपको, स्कल्पचर में चीज़ें आपको इतनी क्लियर नहीं होंगी, पेंटिंग वगैरह तो ऐसे बाद में बना दी गई है। इसमें बुद्ध भगवान बैठे हुए हैं, ये सब कुछ लगा हुआ है और वहाँ से वो निकल रहे हैं। यही प्रोसेस जो है महाभिनिष्क्रमण कहलाता है बुद्धिज्म में। बुक में नहीं दिया हुआ है, यहीं पे बता दूँ, ये जो निकले थे महाभिनिष्क्रमण के लिए, उस समय इनकी एज जो थी वो ट्वेंटी नाइन ईयर्स थी। ट्वेंटी नाइन ईयर्स थी, एक बच्चा था, पत्नी, ट्वेंटी नाइन ईयर्स के एज में इन्होंने घर छोड़ा था। तो इस तरह से सिद्धार्थ ने क्या किया, वांडर करना शुरू किया अपने गुरु की तलाश में। उनको दो गुरु जो मिलते हैं वो काफ़ी फेमस हैं, बाकी भी फेमस होंगे लेकिन दो गुरु आपको याद रखने हैं। पहले जो इनको गुरु मिले थे उनका नाम था अलार कलम, ठीक है, और उनके अंदर इन्होंने कुछ टाइम तक शिक्षा वगैरह ग्रहण की, तपस्या वगैरह की। उनसे उनका मन खुश नहीं हुआ तो उसके बाद ये कहाँ गए, एक उद्दक रामपुत्र के पास गए। ये दो गुरु आपको याद रखने हैं, इन दोनों से वो सेटिस्फाई नहीं हुए और बाद में वो कैसे क्या करते हैं मैं आपको बताऊंगा, लेकिन पहले थोड़ा डिटेल देख लेते हैं कि अल्लार कलम और उद्दक रामपुत्र कौन थे और इनकी आइडियोलॉजी फिलॉसफी थी क्या। तो चलिए अब पहले टीचर के बारे में पढ़ते हैं, अल्लार कलम। अल्लार कलम ये देखिए आपके एक मेडिटेशन करने वाले योगी थे, टीचर थे, और वो स्पेशलिस्ट थे। फिलॉसफी उनकी क्या थी, श्रमण फिलॉसफी थी, श्रमण फिलॉसफी थी, और ये गौतम बुद्ध के जो थे फर्स्ट टीचर थे। और एक बात कि अल्लार कलम जो थे वो यौगिक मेडिटेशन वगैरह करते थे। ऑल्सो ये इनकी खास ये है बात कि ये जो फिलॉसफी पढ़ाते थे, ये जो श्रमण फिलॉसफी, सांख्य फिलॉसफी, ठीक है, उनका जो काइंड था टीचिंग फिलॉसफी का वो सांख्य फिलॉसफी की तरह था। अब यहाँ पे होता क्या है कि ये बोलते हैं गौतम बुद्ध को कि तुम्हारा ज्ञान और मेरा ज्ञान में कुछ बहुत डिफरेंस नहीं है, तुम एक काम करो, तुम यहीं मेरे साथ आश्रम में रहो, see you and I are the same now, चूँकि मैंने आपको सारा ज्ञान दे दिया। ये गौतम बुद्ध को अलार कलम ने बोला कि मैंने आपको सारा ज्ञान दे दिया, अब आप जो है आपकी अंडरस्टैंडिंग बन गई। और गौतम बुद्ध उधर नाखुश हैं, उन्होंने बोला कि सत्य तो मिला ही नहीं मुझे। तो ये कहते हैं अलार कलम गौतम बुद्ध को कहते हैं कि अब कोई डिफरेंस बचा नहीं हमारे तुम्हारे बीच में, एक काम करो आप जो है मेरी जगह पे आ जाओ और मेरे जो बच्चे हैं स्टूडेंट्स हैं आप उनको पढ़ाओ। तो गौतम बुद्ध को बोलना, उन्होंने गौतम बुद्ध ने बोला कि नहीं, मुझे तो सत्य नहीं मिला, मुझे नहीं लगता कि मुझे ज्ञान की प्राप्ति हुई है, मुझे जो है अपना जो गौतम बुद्ध, बुद्ध की प्राप्ति, बुद्धि की प्राप्ति हुई ही नहीं है, आप ये मुझे क्यों बोल रहे हैं कि मैं इक्वल हो चुका हूँ। तो नाखुश होकर वहाँ से निकल गए, है ना। निकले तो किसके पास गए, दूसरा टीचर उद्दक रामपुत्र के पास।
अब यहाँ पे श्रमण ट्रेडिशन के बारे में आप कंफ्यूजन थोड़ा हो जाएगा, आपको Art & Culture में से पढ़ना है, लेकिन श्रमण फिलॉसफी जो है, श्रमण का मतलब होता है श्रम करने वाला, जो कि मेहनत करता है, लेबर करता है और बहुत ज़्यादा एसेटिज्म जो है अपनाता है, सारी दुनिया को रिनाउंसिएट करता है, ऑस्टेरिटी अपनाता है, ऐसे लोगों को श्रमण बोलते हैं। तो आप खुद ही मन में सोचिए कि ये जो आपके जैनिज्म है, बुद्धिज्म है, क्या वो श्रमण फिलॉसफी में नहीं होंगे? हाँ, वो भी हैं। The Shramana in tradition includes Jainism, Buddhism and other such as Ajivika, जो आपको मैंने पहले पढ़ाया, चारवका, क्योंकि ये लोग भी कपड़े वगैरह त्याग देते थे, और एक होता है अज्ञानास, है ना। ये सारे जो हैं श्रमण ट्रेडिशन में आते हैं, बुद्धिज्म, जैनिज्म, आजीविका, चारवका, सारे श्रमण ट्रेडिशन में आते हैं। तो फिर आप कंफ्यूज हो जाएंगे, तो श्रमण ट्रेडिशन में था तो बुद्ध भगवान इनको छोड़ा क्या? देखिए ये ट्रेडिशन है कि एक जैसी फिलॉसफी थी, आइडियोलॉजी थी, उस समय पे बुद्धिज्म नहीं आया था, उस समय पे वो श्रमण, जो ये वाला श्रमण जिसको फॉलो कर रहे थे, आपको देखिए सांख्य फिलॉसफी को फॉलो कर रहे थे, हिंदुइज्म को ही फॉलो कर रहे थे, लेकिन वो नॉन वैदिक था थोड़ा। सांख्य फिलॉसफी भी हालांकि आपके उपनिषद में है, लेकिन थोड़ा आपका वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा डिफरेंस था, थोड़ी थोड़ी बिखरी बिखरी चीज़ें थी। जब बुद्धिज्म आता है तो उसके फिलॉसफी भी देखिए श्रमण फिलॉसफी के ही जैसे होते हैं, लेकिन उससे आपके अलार कलम का कोई रिलेशन नहीं है। ये करते क्या थे श्रमण फिलॉसफी वाले, जब बुद्धिज्म और जैनिज्म के पहले ये लोग मेंडिकेंट होते थे, घूमते फिरते रहते थे, यौगिक प्रैक्टिसेस करते थे, जैसे बुद्ध भगवान को सिखाया कि ये योगा के पोस्चर करो, ऐसे तपस्या करो, वैसे तपस्या करो। तो करना क्या है, करना क्या है आपको जो है क्या से मुक्ति मिल जाएगी, संसार से मुक्ति मिल जाएगी, जो साइकिल है बर्थ और डेथ का, और आपको मोक्ष मिल जाएगा, लिबरेशन मिल जाएगा, है ना। यही इनका फिलॉसफी था। एक गुरु की बात होगी तो दूसरे गुरु की भी बात सुन ले, उद्दक रामपुत्त। नाम में ही लिखा हुआ उद्दक रामपुत्र, मतलब राम जी के पुत्र। अपने आप को ये देखिए सन ऑफ राम बोलते थे और मानते थे कि वही मेरे फादर या स्पिरिचुअल टीचर हैं। ये गेस किया जाता है कि शायद उद्दक रामपुत्र एक जैन थे। पूरा देखिए यहाँ पे नहीं मिला है आइडिया, लेकिन माना जाता है कि शायद ये जैन थे। इनके बारे में एक और चीज़ स्टोरी है कि बुद्ध भगवान ने इनको भी बाद में छोड़ दिया, यहाँ से भी निकल के अपने ज्ञान की प्राप्ति में घूम फिर के लगभग छः साल वो तपस्या वगैरह करके बुद्ध भगवान को ज्ञान की प्राप्ति होती है, अवेकनिंग होती है, बुद्धिज्म होता है। तो बुद्ध भगवान सोचते हैं कि मैं लौट के उद्दक रामपुत्र के पास जाऊंगा, वो काफ़ी एनलाइटेंड था तो शायद मेरे ज्ञान को समझेगा। लेकिन उनको बड़ा दुख होता है जब जब वो जाते हैं उद्दक रामपुत्र को खोजने तो उनकी मृत्यु हो चुकी होती है। छोटी सी एक स्टोरी है। चलिए अब आगे चलते हैं। दो गुरु आपने पढ़ लिए, दोनों से वो नाखुश हुए, आगे बढ़ गए। सिद्धार्थ इन सारी चीज़ों से सेटिस्फाइड नहीं थे और उन्होंने इनके चक्कर में, चूंकि ये श्रमण ट्रेडिशन था तो बहुत ज़्यादा ऑस्टेरिटीज़ की, इतने भूखे रहे कि एक टाइम पे ऐसी कंडीशन आ गई कि वो ऑलमोस्ट डेड थे, मरने वाले थे। इसी बीच में क्या होता है कि एक दिन उनको, एक दिन उनको एक मिल्कमेड जो है, उसका नाम सुजाता था, याद रखिएगा, उनको दूध में पका हुआ राइस खिलाती हैं। He ate rice boiled in milk given by milkmaid name Sujata. उसके बाद वो जो है अपनी तपस्या में लग जाते हैं। खीर हुआ एक तरह से, और क्या, राइस बॉइल्ड इन मिल्क खीर ही हुआ ना।
इस सुजाता के खीर खाने के बाद जो है वो अपना मेडिटेशन शुरू करते हैं पीपल ट्री के नीचे बोध गया में। आज जो आप पीपल ट्री देख रहे हैं वो वही वाला नहीं है, वो वाला खत्म हो चुका है, उसको कई लोगों ने कटवा दिया। बाद में कई राजा वगैरह आए जिनको बुद्धिज्म से प्रॉब्लम थी तो उन्होंने उस पीपल ट्री को कटवा दिया, बाद में लगाया गया है, ये ओरिजिनल वाला नहीं है। तो पीपल ट्री जो बोध गया में है उसके नीचे उन्होंने तपस्या की, मेडिटेशन चला टोटल 49 डेज और उसके बाद उनको एनलाइटनमेंट हो गई। और ये घूमना फिरना मेडिटेशन टोटल मिला के इनको जो है छः साल लगे थे, तो 29 ईयर्स में घर छोड़ा था। तो 35 की एज में गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हो गई, एनलाइटनमेंट हो गया। उसके बाद चूंकि ज्ञान की प्राप्ति हो गई, बुद्धि की प्राप्ति हो गई, तो उनको बुद्धा कहा जाने लगा या फिर एनलाइटेंड इंग्लिश में ट्रांसलेट करेंगे तो। और उसके बाद क्या होता है, जब उनको ज्ञान की प्राप्ति हो जाती है तो वो आपके बोध गया बिहार से होके उत्तर प्रदेश में जो वाराणसी है, वाराणसी में जो सारनाथ है, वहाँ जाते हैं और अपना पहला उपदेश देते हैं ना, फर्स्ट सरमन देते हैं। वाराणसी का सारनाथ का डियर पार्क करके है, हिरण पार्क है, वहाँ पे वो पहला उपदेश देते हैं। क्योंकि पहला उपदेश देते हैं तो धर्म का चक्का जो है, पहिया जो है वो चलने लगता है। तो इस प्रोसेस को हम लोग धर्म चक्र परिवर्तन बोलते हैं, ठीक है, या फिर wheel of the great law. Buddhism में व्हील जो है सिंबलाइज करता है, देखिए setting the motion of the dharma. धर्म अगर एक मतलब व्हील है तो धर्म चक्र परिवर्तन जो है उनके पहले उपदेश से शुरुआत हुई थी। तो आप कहीं भी, भी बुद्धिस्ट श्राइन वगैरह देखेंगे तो वहाँ आपको एक पहिया दिखेगा, वो धर्म चक्र परिवर्तन की ही बात करता है, धर्म का एक चक्र है। वहीं पे हलचल पैदा हो गई जब उन्होंने अपने सारनाथ में पहला उपदेश दिया डियर पार्क में। तो जो पहला उनका निकला, तो जो उपदेश निकला उसको हम लोग धर्म चक्र परिवर्तन धर्म या धर्म चक्र पवत्ता, ये सब पाली वगैरह में सूत्र बोलते हैं, सूत्र बोलते हैं। वहीं पे उन्होंने जो फोकस किया था, मेन जो टॉपिक था, four noble truths of Buddhism दिया था। ये जो चार मार्ग है जो ये जिसमें कि फोर नोबल ट्रूथ्स होते हैं, उनको हम लोग मिडिल वे बोलते हैं, मिडिल वे भी बोलते हैं, मध्यम मार्ग भी बोलते हैं। टोटल ओवरऑल जो कॉन्सेप्ट है उसको मध्यम मार्ग बोलते हैं, और ऐसे उसमें फोर नोबल ट्रूथ्स हैं। वहाँ पे उनके देखिए पांच ऑडियंस थे, एसेटिक जो पांच थे, और उन पे कौन उनके कॉम्पेनियन भी थे पहले से, और वहाँ पे एसेटिक भी थे जिन्होंने उनको सुना। उनके नाम जो है थोड़ा सुन लीजिए आप। एक तो कोंदना थे, दूसरे असाजी थे, तीसरा देखिए भद्दिया थे, चौथे जो देखिए वाप्पा थे, और पांचवे जो थे महानामा थे। ये पांच लोगों ने उनके पहले उपदेश को सुना था डियर पार्क सारनाथ में धर्मचक्र परिवर्तन के दौरान। अब ये फोर नोबल ट्रूथ्स क्या हैं, यहाँ पे चूंकि बुक में यहाँ पे नहीं दिया, आगे दिया हुआ तो आगे मैं डिटेल में पढ़ाऊंगा, लेकिन नाम लेना अभी ही ठीक रहेगा। पहले तो ये है कि they are the truth of suffering, ठीक है। चार सत्य क्या है कि सफरिंग है, मतलब क्या है, दुख है। यहाँ अगर आप देख पा रहे हो तो दुख है, ये ट्रूथ ऑफ सफरिंग है कि दुख है, ठीक है। द ट्रूथ ऑफ द, दूसरा ट्रूथ क्या है, कॉज ऑफ सफरिंग भी है, है ना, उसको समुदाय बोलते हैं कि ट्रूथ। एक दूसरा ट्रूथ ये है कि अगर आप सफरिंग, पहला पहला ये है ट्रूथ कि सफरिंग है, दुख है। दूसरा ये ट्रूथ है कि समुदाय है, मतलब दुख का कारण है, है ना।
तीसरा ये है कि ट्रूथ, तीसरा ये है कि आपकी जो सफरिंग है उसका एक एंड है, है ना, आपके जो दुख है उसका एंड है, उसको क्या बोलते हैं, निरोध, मतलब कि उसका एंड है। और चौथा ट्रूथ ये है कि एक सच्चाई है कि पाथ है ऐसा जिससे आप अपने सफरिंग को एंड कर सकते हो, मतलब उसको मार्ग बोलते हैं। तो चार ट्रूथ क्या है? पहला दुख है कि दुख है, यही ट्रूथ है। दूसरा समुदाय है, समुदाय मतलब यहाँ दुख का कारण है। तीसरा निरोध है कि दुख को रोकना संभव है, उसका एंड करना संभव है। और चौथा जो है मार्ग है कि दुख को चूंकि रोकना संभव है तो उसके लिए एक मार्ग भी बना हुआ है। तो यही फोर जो है नोबल ट्रूथ्स हैं बुद्धिज्म में, जो कि सारनाथ के धर्मचक्र परिवर्तन में फोकस पे थे। आ जाइए बुक में, अब आ जाइए, है ना। धर्मचक्र परिवर्तन को क्या बोलेंगे? Wheel of the great law. He spoke about four noble truths, बता दिए, and the middle path. In noble truth में आपको जो है उसके बाद उसके जो पाथ पे चलना है, मार्ग पे चलना है, वो आपको मिडिल पाथ अपनाना पड़ेगा, मध्यम मार्ग, कोई भी एक्सट्रीम नहीं। उसके बाद उन्होंने संघ इस्टेब्लिश किया। संघ मतलब कई सारे बुद्धिस्ट मॉन्क वगैरह साथ में रहें, एक उनका समुदाय हो, और अपने आइडियाज़ को बहुत जगह दूर दूर तक फैलाने लगे। उनके जो शिष्य वगैरह थे वो लेके जाने लगे। और बाकी उन्होंने भी देखिए, बुद्ध ने भी कई बार इसके लिए ट्रैवल किया, है ना, और उनके फॉलोअर्स ने भी ट्रैवल किया। साल में ये लोग जो थे एट मंथ्स तो देखिए ट्रैवल करते थे, बाकी फोर मंथ्स जो रेनी सीजन का होता था उसमें एक जगह पे स्टे करते थे। जो स्टे करते थे उसी जगह को विहार बोला जाता था, है ना, जहाँ पे पूजा करते थे उस जगह को चैत्य बोला जाता था, समझ गए। At the age of eighty finally उनकी जो है डेथ हो जाती है। एक सुअर का मीट खा लेते हैं वो किसी के मतलब आग्रह पे, हालांकि नॉन वायलेंस के खिलाफ थे लेकिन खा लेते हैं क्योंकि उसका बहुत मन था, वो उनका शिष्य था। तो इनकी जो डेथ होती है वो कुशीनगर में होती है, और इस डेथ को भी एक प्रोसेस को भी नाम दिया गया है परिनिर्वाणा। आप महापरिनिर्वाणा भी याद रखिए, महापरिनिर्वाणा परिनिर्वाणा जो है सेम है। अब आपको यहाँ पे जानना पड़ेगा कि कुशीनगर में उन्होंने किसके घर मीट खाया था, उस शिष्य का नाम क्या था और कुशीनगर कहाँ है। अब बुद्ध की जो डेथ की स्टोरी है या परिनिर्वाण की, अच्छा परिनिर्वाण और महापरिनिर्वाण क्या? महापरिनिर्वाण का मतलब ये है कि किसी को अपने लाइफ में एनलाइटनमेंट हो गई तो निर्वाण हो गया। फिर जब मृत्यु हो गई तो उसको क्या हुआ कि मृत्यु के बाद जो निर्वाण हुआ, एक तो पहले लाइफ में हो गया, और कुछ लोगों का मानते हैं कि उनकी मृत्यु होने के दौरान फिर से उनका एक निर्वाण हुआ, तो इसीलिए परिनिर्-, परिनिर्वाण हो गया। पहले एक बार हुआ फिर से हो गया। अब बड़े लोग हुए तो उनका महापरिनिर्वाण हो गया। यही होता है निर्वाण, महापरिनिर्वाण। सबसे पहले स्टोरी सुन लीजिए। गौतम बुद्ध राजगीर में, राजगीर के ही आसपास, सॉरी मिस्टेक करेक्ट करूंगा, वो पावापुरी है राजगीर के आसपास, ठीक है, नॉट पावापुरी। वो पावापुरी में तो किसी और का जन्म होता जो आपको मैंने पहले बताया हुआ है। देखिए गौतम बुद्ध कुशीनगर जो उत्तर प्रदेश में जगह है, चलिए पहले कुशीनगर देख लेते हैं। ये उत्तर प्रदेश का मैप है, आप देखिए यहाँ पे जहाँ बिहार पड़ रहा है, यहाँ बिहार का बॉर्डर है और यहाँ उत्तर प्रदेश का बॉर्डर है। उस बॉर्डर पे गोरखपुर वगैरह के आसपास एक जगह है, उसी का नाम है कुशीनगर। अब इसको कुशीनगर डिस्ट्रिक्ट बना दिया गया है, उत्तर प्रदेश में पड़ता है।
ये जो आपने कुशीनगर देखा, कुशीनगर के आसपास ही वहाँ पे एक जगह है पावा। पावा में गौतम बुद्ध का एक शिष्य था, लोहार था, ब्लैकस्मिथ था। शिष्य का नाम था चुंद। चुंद क्या करता है, गौतम बुद्ध को इनवाइट करता है और बोलता है कि मैं आपके लिए खाना बनाऊंगा, है ना। ये लोग भिक्षुक थे ही तो किसी और के तरह जगह ही खाना खाते थे। चुंद ने बोला कि मैं आपका शिष्य हूँ, मेरा बनाया हुआ खाना, खाना खाइए। और हालांकि इसमें मतभेद है कि मृत्यु कैसे हुई थी, लेकिन जो एक कॉमन अंडरस्टैंडिंग है वो ये है कि चुंद ने इनको सुअर का मांस खिलाया। उसने बड़े प्यार से खिलाया, उसको नहीं था अंदाज़ा। लेकिन वो सुअर का मांस खाने के बाद गौतम बुद्ध को हो गई डिसेंट्री। वो पावा से कुशीनगर जा रहे थे, रास्ते में उनकी तबीयत बहुत ख़राब हो गई डिसेंट्री में। फाइनली जब वो कुशीनगर में पहुंचते हैं तो बोलते हैं कि अब मेरा अंतिम समय आ गया है, अब मेरी मृत्यु होने वाली, उनकी मृत्यु हो जाती है। उसके पहले उनके चार शिष्य थे, उसमें से एक बहुत इंपॉर्टेंट शिष्य था आनंद। इनफैक्ट आनंद को वो ये बोलते हैं कि काम करना, एक काम करना, मर जाऊं तो कोई बात नहीं, चुंद को एक बार जाके बोल देना कि उसके खाने से मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं हो हुई है, अदरवाइज वो पूरी लाइफ जो है आत्मग्लानि में रहेगा, गिल्ट में रहेगा, तो ये मत करना। बोलना कि मेरा टाइम आ गया था और तरह से बीमार हुआ हूँ, तुम्हारे खाने से मुझे कुछ नहीं हुआ, क्योंकि उसने जो भी मुझे खिलाया, भले मैं वेजिटेरियन रहा हूँ, नॉन वायलेंस, मैंने सुअर का मांस ही खाया, जो भी है, लेकिन चुंद ने प्यार से खिलाया था। ठीक है, यही कहानी है। कुशीनगर का मैप भी दिखा दिया छोटा सा, एक वो पिलग्रिमेज टाउन बन गया है क्योंकि वहाँ पे उनकी डेथ हुई थी, वहाँ पर ही निवान हुआ था। नेक्स्ट, चूंकि मैंने आपको बताया कि चार उनके शिष्य थे, तो चार शिष्य के नाम आप याद रहेंगे। देखिए बहुत शिष्य थे, ये जो थे प्रोमिनेंट थे, इंपॉर्टेंट थे। सारिपुत्र, महामोगलाना जिसको कि हम लोग मोगलाना भी बोलते हैं, महाकच्चायन और आनंद। और ये भी कहते हैं बुद्धिज्म में कि गौतम बुद्ध की मृत्यु के थोड़े दिन पहले ही सारिपुत्र और महामोगलाना की मृत्यु भी हो गई थी। आनंद जो था बाद में उनको ये भी बोलता है कि गौतम बुद्ध अगर आपकी डेथ अब होने वाली है तो ऐसा क्यों नहीं करते कि जो संघ का सिस्टम है उसमें आप मुझे बना दीजिए संभालने के लिए। वो कोई ऐसा नहीं था कि कब्जा करना चाहता था, वो चाहता था कि संभाले कोई उनके बाद। गौतम बुद्ध ने बोला ये ऑर्डर वगैरह में लगोगे संभालने में संघ वगैरह को, ये खुद ही संभल जाएगा, तुम जो है इसका आधिपत्य मत लो, तुम पे बहुत लोड आएगा, तो ये सब करने की क्या ज़रूरत है। इस तरह से गौतम बुद्ध के बाद आप देखेंगे तो कोई वैसा नहीं बना। बुद्ध का ह्यूज फॉलोइंग कहाँ था? रॉयल और ले पर्सन दोनों में था। याद रखिएगा, रॉयल किंग पैट्रोनेज देते थे, लेकिन ऐसा नहीं था कि ले पर्सन नहीं थे, नॉर्मल जो शूद्र वगैरह सारे थे उनमें से भी कई लोग इनके फॉलोअर बने थे। इसीलिए तो बोलते हैं ना कि ये मोस्ट पॉपुलर हेटेरोडॉक्स सेक्ट बना उस टाइम पे, क्योंकि इनके फॉलोअर हर क्लास में हर जगह थे। नेक्स्ट टॉपिक हमें तमिलनाडु के हिस्ट्री के बुक में पढ़ना है बुद्धिस्ट काउंसिल, संघ, कहाँ कहाँ उनके काउंसिल कराए गए, जहाँ से चीज़ें निकली। लेकिन वो वहाँ पे आपको बहुत क्लियर नहीं होगा, तो मैं आपको जो काउंसिल है विकीपीडिया से पढ़ाऊंगा, यहाँ पे बहुत जो है वेरीफाइड यहाँ पे नॉलेज दी हुई है। पर्पस क्या होता है काउंसिल का? पर्पस ये होता है काउंसिल का कि वहाँ से उनका डॉक्ट्राइन निकलेगा, डिसिप्लिन का कोड निकलेगा, है ना, और उनको बार बार रिवाइज करेंगे, कॉन्टेक्स्ट और मतलब कंटेंट जो है उनका चेंज करेंगे क्योंकि ज़माना चेंज हो रहा है तो उनके सूत्र को चेंज करेंगे। यही जो गैदरिंग होती हैं उनको बोलते हैं बुद्धिस्ट काउंसिल। पाली या संस्कृत में इसको संगति बोलते हैं। संगति है ना, कई लोग आए तो बोलते हैं ना संगति हो गई किसी की, तो संगति बोलते हैं। ऐसे आप बुद्धिस्ट काउंसिल ही याद रखोगे, है ना।
जो पहला बुद्धिस्ट काउंसिल हुआ वो गौतम बुद्ध की एकदम मृत्यु के तुरंत बाद हुआ। जैसे ही मृत्यु होती है तो चलो जी चलो कुछ चीज़ें जो है इनकी कोडिफाई करते हैं, उपदेश देकर गए हैं, सारी चीज़ों को हम लोग याद करने के लिए कंपाइल करते हैं। तो पहला काउंसिल तो उनकी मृत्यु के जस्ट बाद हुआ। तो सबसे पहले पढ़ते हैं कि पहला Buddhist council, first Buddhist council ये रहा जो यहाँ पे आपको बताया हुआ है। एक बात याद रखिए कि मैंने आपको बोला था कि गौतम बुद्ध का जन्म जो है 480 बीसी अराउंड हुआ था, तो मृत्यु कब हुई होगी? 80 साल के थे, तो मृत्यु जो हुई होगी वो 400 बीसी अराउंड हुई होगी, 400 बीसी अराउंड हुई होगी। तो पहला बुद्धिस्ट काउंसिल कब हुआ होगा? 400 बीसी अराउंड हुआ होगा। यस, पहला बुद्धिस्ट काउंसिल 400 बीसी में ही कराया गया था। ये हुआ कहाँ था? जैसे ही उनका कुशीनगर में, कुशीनगर तो यूपी और बिहार के बॉर्डर पे आएगा, उनकी वहाँ पे डेथ होती है, परिनिर्वाण होती है। लेकिन ये जो पहला बुद्धिस्ट काउंसिल कराया जाता है ये करवाता है मगध के एरिया में। उस टाइम पे किंग जो अजात शत्रु था, जो कि इनका काफ़ी अच्छा फ्रेंड था, अजात शत्रु करवाता है। अजात शत्रु इनको लेटर लेके ये भी पूछता था कि लिच्छवियों पे हमला करना है, कैसे करो? तो बुद्ध भगवान उसको कोड भेजते हैं कुछ कि ऐसे ऐसे करो, ऐसे ऐसे समृद्धि होगी, और लिच्छवी भी चाहें तो अपने आप को ऐसे ऐसे समृद्ध कर सकते हैं। और वो कोड जो है संघ के लिए भी बाद में बना देते हैं कि अच्छी बात बोलिए तो संघ में भी अप्लाई करेंगे। ये तो चलिए छोटी छोटी स्टोरी है। पहला बुद्धिस्ट काउंसिल हुआ था कहाँ पे? अजात शत्रु ने करवाया, तो अजात शत्रु का उस टाइम पे कहाँ था? मगध में था। तो जो आज राजगीर है मगध का, उस टाइम पे कैपिटल था राजगीर, जिसको पहले राजगृह बोलते थे, वहीं पे एक देखिए गुफा थी, वहीं पे आपका पहला बुद्धिस्ट काउंसिल कराया गया था। ये तो था कि किस किंग का पैट्रोनेज था, लेकिन जब कोई काउंसिल कराई जाएगी तो कोई एक जो है कुर्सी पे बैठेगा, अध्यक्ष बनेगा, प्रिसाइड करेगा। तो वो उनका एक बहुत सीनियर डिसिपल फॉलोअर था, उसका नाम था महाकश्यपा। महाकश्यपा ने उस काउंसिल को कन्वीन किया था, उसके ऊपर बैठा था गद्दी पे, वहां पे उसने जो है लीडरशिप ली थी। बाकी अजात शत्रु जो था उस टाइम पे किंग था, ये हुआ था राजगीर में। इसमें दो चीजें की गई, एक तो बुद्ध भगवान ने जो भी उपदेश दिए थे उसको सुत्त बोलते हैं, मतलब सूत्र दिए थे, है ना, सूत्र जो दिए थे उसके लिए देखिए सुत्त पिटका का कंपाइल किया गया। पिटका मतलब एक बॉक्स होता है, एक बॉक्स में बुद्ध भगवान के सारे पिटक, ऐसी बातें हो रही हैं, सॉरी एक बॉक्स में बुद्ध भगवान के सारे सूत्र, तो सुत्त पिटक हो गया। दूसरा जो कंपाइलेशन यहाँ पे किया गया वो विनय पिटक किया गया। नेम सेज it all, विनय की बातें, आचरण की बातें, कैरेक्टर की बातें, डिसिप्लिन की बातें। तो मोनास्ट्री जो उनकी होती थी, संघ जो होते थे, उसके अंदर डिसिप्लिन मेंटेन होना चाहिए ना, तो उसके लिए विनय पिटक निकला यहाँ से। और साथ में बुद्ध भगवान के उपदेश, चूंकि उनकी डेथ हो गई थी तो कंपाइल करना था, तो उसके लिए उनके सुत्त पिटक निकला। वहाँ पे जो सुत्त थे उनको रिसाइट किया, याद करके गौतम बुद्ध ने क्या क्या बोला था, वो आनंद ने किया था। देखिए आनंद मैंने बोला ना, आनंद, आनंद उनके दिल के बहुत करीब था, तो आनंद को सारी बातें याद थी जो गौतम बुद्ध ने बोली थी, सूत्र दिए थे। तो जो सुत्त थे, सुत्त पिटक, उसका कंपाइलेशन आनंद ने किया, और जो आचरण करना है मोनास्ट्री में वो उन्होंने उपाली ने रिसाइट किया उसको। तीन बुक्स इंपॉर्टेंट होती हैं बुद्धिज्म में, सुत्त पिटक, विनय पिटक, जो कि फर्स्ट काउंसिल, काउंसिल से निकले। तीसरा जो बुक होता है उसको अभिधम्म पिटक बोलते हैं, उसमें जो बुद्ध के धम्म हैं, है ना, जो उनके मोरल उपदेश हैं, जिसको अशोक ने भी फैलाया बाद में, धम्म की बात होती है। याद रखिएगा फर्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल में अभिधम्म पिटक नहीं कंपाइल किया गया था। ये माना जाता है कि अभिधम्म पिटक बाद में 300 बीसी, मतलब इसके 100 साल बाद कंपाइल किया गया है। तो अब आइए सेकंड बुद्धिस्ट काउंसिल पे।
दूसरा बुद्धिस्ट काउंसिल बहुत मज़ेदार है, बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले ये हुआ कैसे और किसने कराया? देखिए, सेकेंड बुद्धिस्ट काउंसिल वैशाली में कराया गया था। वैशाली पहले भी आपको कई बार पढ़ा दिया। बिहार में जो गंगा बहती है उसके जो ऊपर का हिस्सा है वहाँ पे एक डिस्ट्रिक्ट है, वहाँ पे एक जगह है वैशाली। वैशाली के लिच्छवी याद रहनी चाहिए। तो सेकेंड बुद्धिस्ट काउंसिल वैशाली में हुआ था। किस राजा ने करवाया था? बुद्धिज्म को देखिए रॉयल पैट्रोनेज है, राजा ही करवाएंगे हमेशा। किस राजा ने करवाया था? तो उस टाइम पे कालाशोक का काल था, कालाशोक रूल कर रहा था, उसने करवाया था। अध्यक्षता किसने ली थी? गद्दी किसने ली थी? गद्दी ली थी सबाकामी ने। गद्दी ली सबाकामी ने। और हुआ कब ये? 383 बीसी, मतलब पिछला वाला जो था उसके ऑलमोस्ट 100 ईयर्स बाद 383 बीसी में ये कराया गया वैशाली में, करवाया कालाशोक ने सेकेंड बुद्धिस्ट काउंसिल, और इसकी अध्यक्षता, अध्यक्षता जो है वो की थी सबाकामी ने। ये इतना इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि यहाँ पे एक चीज़ हुई इस सेकेंड बुद्धिस्ट काउंसिल में। ऐसा नहीं कि कोई नया पिटक निकला, कुछ ऐसा निकला। पहले जो आपके विनय पिटक और सुत्त पिटक कंपाइल हो गए थे, तो क्या हुआ था कि मोनास्ट्री में झगड़े हो रहे थे कि ऐसे आचरण होना चाहिए, वैसे आचरण होना चाहिए। तो यहाँ पे ये डिसाइड किया गया कि एक काम करते हैं, अपना जो विनय पिटक है उसको रिवाइज किया जाए यहाँ पे, है ना। विनय पिटक को रिवाइज किया जाएगा कि मोनास्ट्री में कैसे आचरण करें कि झगड़े ना हो। तो कुछ लोग ऐसे थे जो नया रूल ऐड करना चाहते थे, है ना। उन नए रूल ऐड करने वाले लोगों को जिनका मन था उनको बोला गया स्थाविराज। स्थाविराज वो ऐसे लोग थे जो कि रिफॉर्मिस्ट थे, चाहते थे कि यहाँ पे नए रूल्स ऐड हों ताकि जो अपना डिसिप्लिन खराब हो गया है वो सही में ठीक हो जाए। To prevent what they had held to be certain lax disciplinary practice. बोल रहे हैं कि रेलिवेंट नहीं है, थोड़ा और डिसिप्लिन होना चाहिए, इसको रिवाइज करिए। तो वो निकले, वो जो लोग हुए वो अस्थाविराज हुए, अस्थाविर हुए, ठीक है। लेकिन कुछ लोग ऐसे थे जो बोल रहे थे कि नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए, पहले का जो हमारा जो रूल रेगुलेशन है विनय पिटक का वही फॉलो होना चाहिए, रिवाइज नहीं करना चाहिए। वो लोग बने, वो लोग क्या बने? महासंघिका थे, महासंघिका थे। इन दोनों के बीच में झगड़ा हो गया, अग्रीमेंट नहीं बना। इन दोनों के बीच में झगड़ा हो गया। स्थाविराज के बीच में, स्थाविराज कहते हैं रिफॉर्मिस्ट थे, विनय पिटक में चाहते थे कि कुछ रिफॉर्म हो, नए रूल्स आए, और ये महासांघिक क्या थे, वो बोल रहे थे कि नए रूल नहीं आने चाहिए। ये जो झगड़ा हुआ है यहाँ पे फर्स्ट स्किज्म ऑफ बुद्धिज्म देखा गया। फर्स्ट जो है वहाँ पे सेपरेशन देखा गया दो ग्रुप बनने के। कौन से दो ग्रुप? अस्थाविराज और महासंघिका। सुन के लगेगा अस्थाविराज जो है स्थिर रहना चाहते हैं, नहीं, अस्थाविराज जो है रिफॉर्मिस्ट हैं, महासंघिका जो है वो रहना चाह रहे हैं, स्टैटिक इनर्शिया है उनमें। थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल हुआ उसके बाद, ये याद रखना बहुत आसान है। इसको देखिए कराया था अशोक ने, है ना, और कराया कहाँ था? पाटलिपुत्र में, जो उसका कैपिटल था, ठीक है। तो अशोक ने कराया था, पाटलिपुत्र में कराया था। हुआ कब था देखिए, टू फिफ्टी, ढाई, ढाई सौ बीसी में किया गया था एग्जैक्ट। कुछ लोग टू फोर्टी सेवन बीसी भी लिखते हैं, कुछ टू फिफ्टी बीसी भी लिखते हैं, तो ये थोड़ा बहुत डेट का इधर उधर होता है ancienthistory में, not a problem. Third Buddhist council in Pataliputra कराया अशोक ने टू फिफ्टी बीसी में। इस टाइम पे भी बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ हुई। कई लोगों का कहना था कि इसमें ब्राह्मण जासूस घुस गए संघों में हजारों लोग, तो काउंसिल ने अशोक को बोला कि कृपया देखिए ये जो आपके सिक्सटी थाउजेंड, साठ हज़ार ब्राह्मणिक स्पाइस या जासूस आपके संघ में घुस के उसके अंदर करप्शन कर रहे हैं, संघ को खराब कर रहे हैं, उनको जो है आप निकालिए।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन ये कि यहाँ पे अध्यक्ष कौन बना? एक एल्डर मॉन्क मोगलीपुत्ता तिस्सा। मोगलीपुत्ता तिस्सा जो है वो इसके अध्यक्ष बने। यहाँ से सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि यहाँ से थेरावाडा टाइप का बुद्धिज्म जो है रिकॉग्नाइज हुआ निकला। कुछ लोग बोलते हैं कि महायान भी यहीं से निकला था, लेकिन आपको इंपॉर्टेंट याद रखना है कि थेरावादा बुद्धिज्म जो है यहाँ से निकला था। थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल में एक और चीज़ हुई, यहाँ पे एक स्प्लिट हुआ। स्प्लिट हुआ वो किसके बीच में देखिए, सर्वस्वविदा के बीच में और विभाज्य विदा स्कूल्स के बीच में। इस काउंसिल की एक और बात है कि यहाँ से बुद्धिज्म जो है ये डिसाइड किया गया कि पूरे वर्ल्ड में भेजा जाए, तो बहुत दूर तक भेजा गया। इनफैक्ट आपका जो ग्रेको बैक्ट्रियन किंगडम है सेंट्रल एशिया और वेस्टर्न एशिया में, वहाँ भी भेजा गया। और आपके जो अशोक हैं खुद उन्होंने अपनी बेटी को देखिए संघमित्रा को श्रीलंका वगैरह भेजा था। अब ये सर्वस्वविदा और विभाज्य विदा अगर मैं सब कुछ यहाँ कराने लगूँ तो लेक्चर ऑलरेडी 35 मिनट में दो पेज हुआ है, बहुत बड़ा हो जाएगा। ये ज़रूरी है कि मैं आपको Art & Culture में ये चीज़ें समझाऊँ, ये कैसे डेवलप हुआ था, क्या हुआ था सर्वस्वविदा और विभाज्य विदा। फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल बहुत इंपॉर्टेंट है। ये जो है बीसी में नहीं हुआ था, ये बाद में हुआ था। ये हुआ था कश्मीर में कुंडलवन में, और इसको करवाया था कुषाण के राजा कनिष्क ने। कनिष्क बाहर से आया था, लेकिन इंडिया में वो कश्मीर से लेके मथुरा तक में उस टाइम पे लिमिटेड था, तो इसने कश्मीर में कुंडलवन में कराया था फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल। ये हुआ था 78 एडी में, 78 एडी में कुंडलवन कश्मीर में। इसमें क्या कोशिश की गई कि सर्वस्वविदा जो पहले आपको बताते सर्वस्वविदन जो थे, उन लोगों ने ये ट्राई किया कि हम एक काम करते हैं, जितना भी आपका अभिधम्म पिटक वगैरह है, सारे टेक्स्ट को हम लोग प्राकृत से लेके पाली से लेके अब सबको संस्कृत में ट्रांसलेट कर देते हैं। और यही बुद्धिज्म का जो है एक तरह का गिरावट का कारण बना। उनने सब कुछ को संस्कृत में ट्रांसलेट कर दिया क्योंकि कनिष्क ने ऐसा बोला था, कनिष्क को संस्कृत से प्यार था, संस्कृत में ट्रांसलेट तो कर दिया, लेकिन जैसे ही ट्रांसलेशन होने लगता है संस्कृत में सब कुछ होने लगता है, तो जो कॉमन पर्सन था, ले पर्सन था, उसको संस्कृत तो समझ में आती नहीं थी, पाली प्राकृत समझ में आती थी। तो वहीं जो है बुद्धिज्म थोड़ी कम पॉपुलर हो गई लोगों के बीच में। कहाँ हुआ था आपको बता दिया। अच्छा, इसकी अध्यक्षता किसने की वो तो नहीं बताया। तो अभी तक आपने ये सीख लिया कि फर्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल कौन हुआ, कहाँ, किसने करवाया, सब कुछ जान लिया। सेकंड जान लिया, थर्ड जान लिया, फोर्थ का आपने ये जान लिया कि 78 एडी में हुआ, उसको करवाया था कनिष्क ने जो कि कुषाण शासक था कश्मीर के कुंडलवन में। लेकिन उसको प्रिसाइड किसने किया, अध्यक्ष कौन था? देखिए अध्यक्ष थे वासुमित्र, लेकिन वहाँ पे एक दूसरे इंसान भी थे, उनका नाम था अश्वघोष। तो दो लोग क्यों थे? प्रिसाइड किया जो मेन जो वहाँ पे अध्यक्ष थे वो थे आपके वासुमित्र, और जो डेप्यूटी अध्यक्ष थे उनके साथ जो बैठे थे वो थे अश्वघोष। तो दो लोग थे आपके फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल में। अब एक क्वेश्चन उठता है कि चार ही बुद्धिस्ट काउंसिल हुए हैं क्या? नहीं, आपको जो है हिस्ट्री में तो चार ही पढ़ने एंशिएंट में, लेकिन उसके अलावा भी बुद्धिस्ट काउंसिल मॉडर्न वर्ल्ड में हुए हैं। ये आपको पढ़ना नहीं है, लेकिन मैं जानकारी के लिए बता दे रहा हूँ। फिफ्थ बुद्धिस्ट काउंसिल हुआ था 1871 में, ये हुआ था मंडलाय बर्मा में, ठीक है। इसको किंग था उस टाइम पे वहाँ का मिंडन, उसने करवाया था।
जो सिक्स्थ बुद्धिस्ट काउंसिल था वो भी वहीं पे हुआ था। आपके देखिए रंगून जिसको पहले कहते थे, अब तो यांगोन बोलते हैं, म्यांमार में ये हुआ था 1954 में। अब इस तरह आपके सारे जो हैं बुद्धिस्ट काउंसिल कंप्लीट हो गए। ये मैंने आपको सारी जानकारी जानकारी जो है बाहर से दी है, विकीपीडिया वगैरह से दी है। अब देखिए आपको चीज़ें जो हैं ईजी लगेंगी, समझ में आएंगी। अब बुद्धिस्ट काउंसिल हम अपने तमिलनाडु की बुक से पढ़ते हैं। लेक्चर लंबा खींच रहा है, मुझे पता है। एक्चुअली मैं अगर पूरा बुद्धिज्म का लेक्चर सही से बनाना चाहूँ ना, जिसमें सब कुछ अस्थर्वेद वगैरह सब कुछ अच्छे से एक्सप्लेन करूँ, it will take five to six hours. जिसमें कि आपका नितिन सिंघानिया का कॉन्सेप्ट वगैरह और उसके ऊपर भी कभी कभी यूपीएससी में आ जाता तो उसके भी कॉन्सेप्ट सारे दिए जाएँ। लेकिन क्या पॉसिबल है आप बताइए। मैं यहाँ पे ancienthistory पढ़ा रहा हूँ, कितना डीप में जाऊँगा। उसके लिए ज़रूरी है कि आप ये फाउंडेशन स्ट्रॉन्ग कर लें आज यहाँ पे, और कल को अगर मैं नितिन सिंघानिया शुरू करूँ तो वहाँ से आपको चीज़ें जो है समझ में आए। ऐसे करके करना पड़ेगा। We can't teach everything at a place in one time. तो बुद्धिस्ट काउंसिल यहाँ भी इनफैक्ट मैंने जो ऐड किया है बहुत ज़्यादा वैल्यू ऐड किया, कहाँ था इतना सब कुछ। तो चलिए बुद्धिस्ट काउंसिल अपने बुक से पढ़ते हैं। जैसे ही बुद्ध का डेथ होता है उसी टाइम पे क्या होता है, ये विचार होता है कि जो बुद्धिज्म के टेनेट्स हैं, मतलब रूल्स हैं, प्रिंसिपल्स हैं, एस्पेक्ट्स हैं, उसके फीचर्स हैं, सबको क्या किया जाए, काउंसिल करवा के बुद्धिस्ट मॉन्क्स द्वारा उसको जो है कोडिफाई किया जाए, क्योंकि बुद्ध की डेथ हो गई है तो अब जरूरत है कि उसका संकलन किया जाए, कंपाइलेशन किया जाए, है ना। यहाँ पे लिखा हुआ है कि over the period of time four Buddhist council हुए हैं, लेकिन ये ancienthistory में बाद में भी दो बुद्धिस्ट काउंसिल कराए गए, मैंने आपको वो भी बता दिया, तो टोटल छः हुए हैं। फर्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल आपको पहले बताया था राजगीर में हुआ था, जैसे ही बुद्ध की डेथ हुई उसके बाद, और उसके जो अध्यक्ष थे वो उपाली थे। इसी काउंसिल में देखिए उपाली को मैंने आपको बताया, उपाली ने क्या रिसाइट किया, विनय पिटक, है ना। और आनंद ने क्या रिसाइट किया, चूंकि आनंद बहुत उनके दिल के करीब था तो सारे उनके अभिधम्म चीज़ों को, सूत्र को जानता था, तो सुत्त पिटक ये देखिए आनंद ने रिसाइट किया, इनका बहुत फेवरेट। सेकेंड बुद्धिस्ट काउंसिल का हुआ था वैशाली में होता, आपको बताया बुद्ध के डेथ के बाद, है ना, सौ साल बाद लगभग पहले वाले से। और वहीं पे बुद्धिस्ट काउंसिल जो है, देखिए कि मैंने आपको बताया था कि अस्थविरावदिन्स के बीच में और महासंगिका के बीच में स्प्लिट हो गया। क्यों? क्योंकि अस्थविरावदिन बोल रहे थे कि आप नया जो है विनय पिटक में सूत्र लेकर आओ क्योंकि झगड़ा हो रहा है हमारे बीच में, और जो महासांघिक थे उनका कहना था कि नहीं हम इसको मॉडिफाई नहीं करेंगे। तो पहला स्प्लिट तो वहीं पे हुआ था, जिसको हम लोग स्किज्म भी बोलते हैं। अस्थविदा जो नाम है उनका नाम ऐसे पड़ा क्यों है, believers in the teachings of the elders and other known as Mahasanghiks, okay, और members of the great community. ठीक है, चलिए तो मीनिंग हो गया उसका, महासांघिक मतलब बड़ा कम्युनिटी, अस्थविराविद मतलब कि जो कि बिलीवर्स है टीचिंग ऑफ द एल्डर्स में। एनीवे, थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल कहाँ हुआ, पाटलिपुत्र में हुआ था, वो अशोक ने करवाया था 250 बीसी के अराउंड। वहीं पे देखिए अस्थविरावदिन जो थे उन्होंने अपने आप को इस्टेब्लिश किया स्ट्रांगली, और जो हेरेटिक्स थे बाकी जो ऑर्थो मतलब हेटेरोडॉक्स के वहाँ पे बाकी लोग थे उनको देखिए वहाँ पे ब्राह्मण वगैरह को वहाँ से एक्सप्लेन किया था, मैंने आपको बताया था छः हज़ार साठ हज़ार जासूस की बातें। The last section called Abhidhamma Pitaka में यहाँ पे अभिधम्म पिटक पहले उस टाइम पे लिखा जा चुका था, है ना, तो थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल के पहले सेकंड बुद्धिस्ट काउंसिल तक अभिधम्म पिटक नहीं आया है ना, उसके बाद आया है। तो अभिधम्म पिटक का एक लास्ट सेक्शन होता है उसको बोलते हैं कथावतु। कथावतु इसी थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल में अभिधम्म पिटक में ऐड किया गया था। फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल कहाँ, कश्मीर में, किसने कराया, कनिष्क ने कराया।
और सर्वस्तवादिन्स जो है, सर्वस्त क्या है, सर्वस्तिवदिन्स है ना, वो है एक इंपॉर्टेंट सेक्ट थे बुद्धिज्म के, ये आपको बस जानना है। और उनके जो डॉक्ट्राइन है उनको यहाँ पे कंपाइल किया गया था महाविभाषा बोल के। तो सर्वस्त, सर्वस्तिवदिन जो थे उनके डॉक्ट्राइन को महाविभाषा बोल के कंपाइल किया गया था। ये सब फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल की देन है। विजुअलाइजेशन के लिए देखें बुद्धिस्ट काउंसिल कुछ ऐसा होता था, ये अध्यक्ष बैठेगा, बाकी लोग जो है सुनेंगे। मृग वगैरह तो इनके बहुत दिखाया जाता है Jain text, sorry Buddhist text वगैरह में। अब चलिए बुद्धिस्ट के सेक्ट पढ़ लेते हैं, डीप में नहीं जाएंगे, वो Art & Culture में आएगा। With the course of time, in the course of time, ये आपको जो पहले जितने भी नाम लिए वो सारे जो हैं एक सेक्ट बन गए। पहला क्या है, अस्त, अस्थिर रहने वाला है ना, अस्त वीरावदिन्स महासांघिक, इनका सेपरेशन तो मैंने आपको पहले ही पढ़ा दिया। फिर बाद में कश्मीर वाले के टाइम पे, उसके पहले ही इनफैक्ट आ गया था सर्वस्तवदिन्स, ठीक है। ये जो है बुद्धिज्म के तीन इंपॉर्टेंट सेक्ट बन गए। न्यू आइडियाज़ जो हैं बाद में ये भी होता है कि जो आपके पहले के जो तीन सेक्ट बन गए, ये वाले हैं ना सर्वस्तवदिन्स और महासांघिक, धीरे धीरे उनके अंदर भी नए नए आइडियाज़ आने लगे, तो उससे जो है महायान और हीनयान निकल गया, है ना। महायान हीनयान जो है खास करके जो कश्मीर वाला हुआ था ये फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल, वहाँ से निकला था। तो महायान मतलब क्या है, यान मतलब व्हीकल है ना, हीनयान मतलब, मतलब छोटा व्हीकल, महायान मतलब बड़ा व्हीकल। अब सुनिए, यहाँ व्हीकल का मतलब गाड़ी नहीं है, यहाँ मतलब है कि निर्वाण की प्राप्ति के लिए, मोक्ष की प्राप्ति के लिए जो जरिया है उसकी बात हो रही है। महायान में क्या होगा कि पूजा पाठ, मूर्ति पूजा सब होने लगेगी। हीनयान क्या होगा, छोटा यान है, तो बोलेगा कि नहीं, जो पहले जैसे बुद्धिज्म, बुद्ध भगवान को खाली जगह से दिखाते थे, है ना, पेड़ के नीचे खाली जगह छोड़ देते तो समझते थे कि वहाँ उनको निर्वाण की प्राप्ति हुई पीपल के पेड़ के नीचे, ऐसी प्रतिमा बनाते थे, पूजा पाठ नहीं करते थे, अगरबत्ती नहीं जलाते थे। महायान वाले लोग जो है पूरा जो है पूजा पाठ शुरू कर देंगे, अगरबत्ती, मर-, मूर्ति पूजा वगैरह सब कुछ करने लगेंगे। हीनयान के लोग जो है उसको फॉलो नहीं करेंगे, पुराना जो तरीका था उसी को फॉलो करेंगे। तो ये दो सेक्ट जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, कश्मीर वाले के बाद निकले थे। तो ग्रेट एंड लेसर व्हीकल बोलते हैं इनको बुद्धिज्म में। अब ये पूजा जो थी ऐसा नहीं था कि वेदों जैसे पूरा कर्मकांड वगैरह करते थे महायान वगैरह वाले, भाई सिंपल मूर्ति वगैरह लगाते थे। तो आप खुद ही सोचिए कि जनता के बीच में कौन सा ज़्यादा पॉपुलर होगा, महायान ही पॉपुलर हो गया। बहुत प्रॉब्लमेटिक भी नहीं था, थोड़ी बहुत पूजा पाठ थी, मूर्ति वगैरह लगाना था तो एक कॉमन पर्सन रिलेट कर पाता था। तो ये जो ग्रेट व्हीकल है या महायान है वो इंडिया में बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंशियल हो गया। इनफैक्ट अब अगर आप बिहार में जो नालंदा यूनिवर्सिटी है, ये पहले शायद दिखाया मैंने आपको, बिहार में नालंदा जिला है, वहीं के आसपास नालंदा यूनिवर्सिटी है। ये एंशिएंट बुद्धिस्ट लर्निंग सेंटर था, आज उसको यूनिवर्सिटी बना दिया गया है। और इसको जो बंगाल के रूलर थे पालाज, पाल लोग थे, उन लोगों ने इसको देखिए शुरू किया था, पेट्रोनाइज किया था। तो पाल का जो है कौन सा शासक ने किया था, आप ये, ये जो है मुझे आप कमेंट सेक्शन में बता दिए, मैं आपको क्या बताऊं किसने शुरू किया था। नहीं मुझे बताना पड़ेगा क्योंकि यहाँ की मिस्टेक हुई है। बाद में देखिए पेट्रोनाइजेशन तो देते हैं पाल वगैरह, लेकिन इसकी शुरुआत देखिए गुप्त वंश में कुमार गुप्त वन ने की थी, उसने फर्स्ट टाइम बिल्ड किया था, धीरे धीरे ये डेवलप हुआ। दूसरी बात की एक महाविहार था जो कि रहने के लिए भी जगह थी, लर्निंग सेंटर भी था। तीसरी बात की इसको यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का स्टेटस भी मिल गया है। तो कुमार गुप्त ने इसको देखिए फिफ्थ सेंचुरी एडी में बनवाया था। धीरे धीरे कई लोग इसको पेट्रोनाइजेशन देते हैं, उसमें पाल लोग भी पेट्रोनाइजेशन देते हैं, लेकिन बाद में जब आपके सल्तनत वगैरह वाले लोग आते हैं तो इसको थर्टींथ सेंचुरी में जो इसको डिस्ट्रॉय कर दिया जाता है और उस तरह से नालंदा का जो पुराना हेरिटेज है पूरा खत्म हो जाता है। बाद में उसको रिवाइव वगैरह करने की जरूरत है, लेकिन वो पुरानी चीज़ें रुइन हो गई हैं पूरी। यहाँ जो नालंदा यूनिवर्सिटी थी, यहाँ पे इसलिए पढ़ा रहे हैं क्योंकि ये महायान वाली यूनिवर्सिटी थी, यहाँ पे महायान की पढ़ाई होती थी, ठीक है। और ये जो महायान है धीरे धीरे चाइना और जापान में भी चला गया, इंडिया से चाइना और जापान में भी चला गया। अब हीनयान सुनिए, हीनयान मतलब लेसर व्हीकल जो था वो कहाँ पॉपुलर हुआ? श्रीलंका में, आपके साइड में बर्मा में, थाईलैंड में और बाकी जो साउथ ईस्ट एशियन कंट्री हैं वहाँ पे हीनयान गया, है ना। जब गुप्त पीरियड का एंड होने लगता है उस टाइम पे, जब गुप्त पीरियड का एंड होने लगता है उस टाइम पे एक नया निकलता है सेक्ट बुद्धिज्म के अंदर, उसको बोलते हैं वज्रयान। वज्रयान मतलब वज्र मतलब थंडर है ना, तो vehicle of the thunderbolt, ये निकला गुप्त पीरियड के एंडिंग फेज में और ये पॉपुलर हो गया आपका बंगाल और बिहार का जो एरिया था वहाँ पे। इसमें क्या खासियत थी कि जो आपका उस टाइम आपको पता होगा कि गुप्त पीरियड के दौरान ब्राह्मणिज्म वगैरह भी बहुत बढ़ गया था, तो कई जगह जो लोकल कल्ट थे पूजा पाठ करने के हिंदू वगैरह वाले, उनके साथ ये मिक्सअप होकर बुद्धिज्म जो निकला वो बना वज्रयान। तो ये कहाँ गया इंडिया के अलावा? बिहार बंगाल में तो गया, इंडिया के अलावा कहाँ गया? देखिए तिब्बत में ये एलेवेंथ सेंचुरी में जाके फैल गया, तिब्बत में वज्रयान। नेक्स्ट क्वेश्चन ये बनता है कि तो वज्रयान मतलब इसके लिए भी कोई यूनिवर्सिटी थी क्या? महायान के लिए तो आपने नालंदा बताया, हाँ थी। विक्रमशिला यूनिवर्सिटी जो थी बिहार में, वो इंपॉर्टेंट एक वज्रयान बुद्धिज्म का लर्निंग सेंटर था। देखिए विक्रमशिला को स्टैब्लिश किसने किया था? गुप्त ने नहीं किया था, याद रखिएगा। कुमार गुप्त वन ने नालंदा यूनिवर्सिटी की स्टैब्लिशमेंट की थी जो कि महायान का सेंटर था। विक्रमशिला यूनिवर्सिटी जो कि वज्रयान का सेंटर था, चूंकि वो गुप्त पीरियड के लास्ट फेज में बना तो गुप्त लोगों ने उसको नहीं बनाया था। पाल एम्परर जो एक था धर्मपाल, वो उनमें सबसे इंपॉर्टेंट था पाल डायनेस्टी में। धर्मपाल ने इसको देखिए 783 के और उसका काल था 820, उसके बीच में ही बनवाया था कभी, और यहाँ पे वज्रयान की पढ़ाई होती थी। आज जो है ये विक्रमशिला यूनिवर्सिटी आपका जो बिहार में भागलपुर जिला है वहाँ पे है, वहाँ पे कई जो है सेंचुरी भी बनाई गई हैं वाइल्ड लाइफ के लिए। तो यही है विक्रमशिला की कहानी। इसके अलावा एक तक्षशिला है, तक्षशिला अलग है बिल्कुल, तक्षशिला पाकिस्तान में पड़ता है। अब आप खुद सोचिए तक्षशिला क्या बुद्धिज्म के लिए पहले बना था? नहीं, ऐसा नहीं है। इनफैक्ट चाणक्य जो हैं वो चंद्रगुप्त मौर्य को तक्षशिला वगैरह में पढ़ने के लिए बोलते हैं, चाणक्य भी वहाँ भी पढ़ाते बढ़ाते थे। तो आप सोच लीजिए कि कितना पुराना होगा, मौर्य डायनेस्टी से भी पुराना। तो तक्षशिला का जो है लर्निंग सेंटर वगैरह के नाम पे 1000 बीसी तक स्टोरी चली जाती है। यहाँ पे आपको एच एम एन जो कि बाहर का एम्पायर था उसके भी सबूत मिल जाएंगे, मौर्यन का भी मिल जाएगा, इंडो ग्रीक का भी मिल जाएगा, इंडो स्काइथियन का भी मिल जाएगा, कुषाण वगैरह का भी मिल जाएगा। यहाँ पे पाल वगैरह का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। ये भी यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। और आर्कियोलॉजिस्ट जो आपके कनिंघम थे उन्होंने इसको रिडिस्कवर किया था तक्षशिला को मिड नाइनटीन सेंचुरी में। माना जाता है कि शायद ये one of the earliest universities था वर्ल्ड में, university of ancient Takshashila. Anyway ये सब तो बुद्धिज्म का पीक था। बाद में बुद्धिज्म जो है इंडिया में डिक्लाइन होने लगता है। जैसे भक्ति मूवमेंट आती है मिडिवल टाइम में, तो भक्ति मूवमेंट जो है लोगों को बहुत ज़्यादा कनेक्ट कर लेती है और बुद्धिज्म का डिक्लाइन होने लगता है। और खास बात एक और है कि ये क्या होता है, ब्राह्मणिज्म और हिंदुइज्म के अंदर अमेलगमेट होने लगता है। लोग बोलते हैं कि बुद्ध जो है दशावतार जो थे विष्णु के, उसी में से एक अवतार हो गए। तो इसको जब आप अलग नहीं मानोगे, अपने अंदर का मानोगे, तो फिर इसका डिक्लाइन तो होगा ना, हिंदुइज्म का जब पार्ट बन जाएगा तो, है ना। तो वो हिंदुइज्म में इनकॉर्पोरेट हो गया और बुद्धिज्म जो है विष्णु का एक अवतार माना जाने लगा ट्रेडिशन में। तो इंडिया में बुद्धिज्म ऑलमोस्ट खत्म हो गया। बाद में थोड़ा बहुत अंबेडकर जो है उसको रिवाइव करते हैं, लेकिन बाहर जो है बुद्धिज्म चला गया क्योंकि वहाँ तो हिंदू थे नहीं, तो वहाँ उनको कौन अमलगमेट करेगा अपने अंदर। एक इंपॉर्टेंट चीज़ बताऊँ, मतलब इंटरेस्टिंग चीज़, यहाँ इनफैक्ट मतलब बी आर अंबेडकर का इतना ज़्यादा कंट्रीब्यूशन माना जाता है बुद्धिज्म में कि उनके डेथ एनिवर्सरी को महापरिनिर्वाण डे की तरह मनाया जाता है। अभी तक जो पढ़ा उससे बहुत कुछ लिटरेचर वगैरह के बारे में सुना, तो एक जगह कंपाइलेशन सुन लेते हैं पूरा बुद्धिस्ट लिटरेचर के बारे में, है ना। पहले तो ये सुन लीजिए कि किस लैंग्वेज में किसको कंपाइल किया गया था। संस्कृत में नहीं पहले कंपाइल किया गया था, पाली जो आपके जो कॉमन पीपल की लैंग्वेज थी उसमें कंपाइल किया गया था बुद्धिस्ट टेक्स्ट को, इसीलिए इसको पाली कैनन्स भी बोलते हैं ना। औजार इनके, पाली के औजार पाली में लिखे गए थे। और जो थे मेन जो इनके थे मतलब पाली कैनन्स, पाली कैनन्स जो थे जो कि पाली में लिखे गए थे, जो इनके मेन बुद्धिस्ट टेक्स्ट थे, उनको हम लोग त्रिपिटकास बोलते हैं। पहले ही बताया, पिटक का मतलब होता है बास्केट, तो तीन बास्केट, तीन किताबें, है ना। विनय पिटक, सुत्त पिटक और अभिधम्म पिटक। कब कब लिखा गया मैंने आपको पहले बता दिया था। सेकेंड बुद्धिस्ट काउंसिल तक विनय पिटक सुत्त पिटक ही थे, बाद में अभिधम्म पिटक आता है थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल के पहले। विनय पिटक क्या होता है? विनय आचरण, है ना। तो मोनास्ट्री में जो रूल रेगुलेशन फॉलो करने, मोरल डिसिप्लिन फॉलो करने हैं, वो विनय पिटक में है। सुत्त पिटक में क्या है? बुद्ध भगवान के सूत्र हैं, टीचिंग्स हैं, है ना। वो किसने बताया, किसने बताया बताइए? आनंद ने बताया था, है ना। अभिधम्म पिटक में क्या है? जो बुद्धिस्ट फिलॉसफी है, धम्म का जो फिलॉसफी है जिसको अशोक ने अपनाया था, वो अभिधम्म पिटक में है। सुत्त पिटक में उनके टीचिंग्स हैं और उसको जो है पांच ग्रुप में डिवाइड किया गया। सुत्त पिटक में बुद्ध भगवान की टीचिंग है, उसको फाइव ग्रुप में डिवाइड किया गया है। उन फाइव ग्रुप्स को हम लोग निकाय बोलते हैं। तो कितने हो गए सुत्त पिटक में निकाय? फाइव निकाय हो गया ना, निकायास। They contain popular work such as, कुछ पॉपुलर वर्क इसके निकाय वगैरह में क्या है? थेरा गाथा और थेरी गाथा। मतलब देखिए, थेरा मतलब जो कि मॉन्क, एल्डर मॉन्क है, मेल मॉन्क है ना, तो उसकी जो गाथाएं हैं वो थेरा गाथा है। थेरी मतलब जो नन्स हैं, मतलब फीमेल मॉन्क है, तो उसकी जो गाथाएं हैं वो थेरी गाथा हैं। तो ये होता है थेरा गाथा, थेरी गाथा, ये किताबें हैं, फेमस हैं। और उसमें बुद्ध भगवान के जातक टेल्स भी, जातक टेल्स मतलब बुद्ध भगवान के पिछले जन्म में वो क्या जानवर बने थे, क्या इंसान बने थे, उसमें क्या स्टोरी थी, ये सारे जो है जातक स्टोरीज आपको इसी में मिल जाएंगी अभिधम्म पिटक वगैरह में।
तो ये तो आपके हो गए मतलब त्रिपिटकाज है ना, लेकिन इसके अलावा ये तो पाली कैनन हो गया। और सुनिए, एक बुक है मिलिंदा पन्हो, मिलिंदा पन्हो या मिलिंदा पन्हा। इसमें क्या हुआ था कि बाहर से एक अटैकर आया था, ग्रेको बैक्ट्रियन किंग आया था मिनेंडर। मिनेंडर को क्या हुआ कि वो एक नागसेना नाम के बुद्धिस्ट मॉन्क से मिलता है इंडिया में, तो वो कई सारे क्वेश्चन पूछता है बुद्धिज्म से रिलेटेड नागसेना को। तो नागसेना जो है उसके आंसर देता है। मिनेंडर को नागसेना ना, मिनेंडर नहीं बोलता, मिलिंदा बोलता है। ये पन्हा जो है उसके क्वेश्चन है, तो मिलिंदा के प्रश्न या मिनेंडर के प्रश्न, बड़ा अच्छे सा नाम है। ये नागसेना ने लिखा था क्योंकि उससे प्रश्न पूछे थे मिनेंडर ने बुद्धिज्म के बारे में। इसके अलावा आप श्रीलंका चले जाइए तो वहाँ दो फेमस बुक्स हैं, है ना, दीपवंश और महावंश, है ना। महावंश तो सिंपल हो गया, ग्रेट क्रॉनिकल, लेकिन दीपवंश क्या है? चूंकि श्रीलंका आइलैंड है, एक द्वीप है, तो उसका जो वहाँ पे किताब लिखी गई वो दीपवंश है, आइलैंड क्रॉनिकल, और जो महावंश है वो ग्रेट क्रॉनिकल है। साथ ही साथ वहाँ पे एक थर्ड भी है, लेसर क्रॉनिकल। ग्रेट हो गया महावंश, तो जो लेसर है वो क्या है, कुलावंश। ठीक है, याद रखिए इन चीज़ों, चीज़ों को। देखिए यही है मिनेंडर वन, है ना। मिनेंडर वन जो है एंशिएंट ग्रीक ग्रेको रोमन था ना, ग्रेको बैक्ट्रियन था, तो आया था ये इंडो ग्रीक किंगडम से आया था, इंडो ये इंडिया आया था देखिए 155 से 130 बीसी अराउंड, और ये पूरे आपके नॉर्थ वेस्ट रीजन में इंडियन सब कॉन्टिनेंट में रूल करता था। और एक बात ये कि पैट्रॉन था ये बुद्धिज्म का, क्योंकि इसके प्रश्नों का जवाब जो है नागसेना ने दिया था। ये बैक्ट्रिया रीजन से आया था, थोड़ा सेंट्रल एशिया वेस्टर्न एशिया की जगह है बैक्ट्रिया, आपको मैंने पहले ही दिखा दिया मैप इसका। और ये पंजाब को जीतते हुए इंडिया में आया है ना। इंडियन सब कॉन्टिनेंट में जब इसने आया तो काबुल रिवर वैली से लेके जो आपकी रावी रिवर वैली है ईस्ट में, वहाँ तक फैला। फिर देखिए स्वात वैली से लेके आपके देखिए एराकोसिया वगैरह का उधर का एरिया है, आपके वेस्टर्न एशिया का एरिया है, वहाँ तक इसका फैला हुआ था। फिर बाद में उसने जो अपने एक्सपेडिशन राजस्थान में भेजे और धीरे धीरे उसने गंगा रिवर वैली पाटलिपुत्र तक भी एक्सपेडिशन भेजे। कुछ लोगों का तो ये कहना, स्ट्रैबो का ये कहना है, जो कि एक ग्रीक मतलब ज्योग्राफर है, कि अलेक्जेंडर से ज़्यादा ज़मीन तो मिनेंडर ने जीती थी। यहीं पे ये नागसेना मिलते हैं उनके इंडिया में क्वेश्चन पूछता है, तो पाली में किताब लिखी जाती है कंपाइलेशन, वही जो है आपके नागसेना जो लिखते हैं मिलिंदा पन्हा है, the questions of king Milinda. Panha means question, आपको पहले बताया है। इस चीज़ का बड़ा जो है अच्छा डिस्कशन है ncert में भी मैं आपको कराऊंगा आगे। खैर समझ गए सारी चीज़ों को। अब यहाँ पे एक स्टोरी है, जातक टेल है स्टार्विंग टाइग्रेस के बारे में, ये जानने की जरूरत नहीं है आपको। ऐसे तो मैंने आपको फोर नोबल ट्रुथ तो थे, ट्रुथ जो थे अच्छे से बता दिए थे, है ना, आपको मैंने उस लैंग्वेज में भी बता दिए थे, लेकिन फिर से सुन लीजिए, बुक में भी दिया। तो फोर नोबल ट्रुथ्स क्या हैं बुद्ध के द्वारा जो बताए गए थे, कब बताए गए थे? सारनाथ में फर्स्ट वाला जो धर्मचक्र प्रवर्तन था, वहाँ पे फोर नोबल ट्रुथ्स और मध्यम मार्ग की बात की गई थी। फोर नोबल ट्रुथ क्या है? पहला नोबल ट्रुथ क्या था? सफरिंग तो है, दुख बोला उसको, है ना, सफरिंग तो है, चाहे वो बर्थ हो, एज बढ़े, डेथ हो, आप ना खुश रहें, सेपरेशन हो किसी से। अब जैसे मान लीजिए आप सेपरेट करके किसी और चैनल पे चले जाए तो दुख तो है, अनफुलफिल्ड विश है, है ना, कि आप जो है यहीं रहते, मेरी बातें सुनते, हमारे चैनल पे लाइक वगैरह करते, लेकिन आप कहीं और चले गए तो दुख तो है। ये एक नोबल ट्रूथ है। दूसरा नोबल ट्रूथ क्या है कि दुख का जो है कारण है, truth of the origin is suffering, है ना। नोबल ट्रूथ क्या है, और ये ऐसे इसको मत देखिए, नोबल ट्रूथ यहाँ काट दीजिए, ओरिजिन है सफरिंग का, आप इतना समझिए। इसको क्या बोला था वहाँ पे पाली वगैरह में, प्राकृत वगैरह में, समुदाय है, ठीक है। दुख का कारण क्या है कि आप जो है मेरे से नाखुश थे, मैंने कोर्स सही टाइम पे कंप्लीट नहीं किया, आप कहीं और चले गए, तो दुख का कारण है प्लेजर, पावर, लॉन्ग लाइफ, ये सारे दुख के कारण हैं। तीसरा ये है कि नोबल ट्रूथ क्या है तीसरा, कि सिजेशन ऑफ सफरिंग हो सकता है, मतलब जो दुख है उसका कारण है और उस कारण को हटाने का तरीका भी है, मतलब निर्वाण की प्राप्ति पॉसिबल है। निर्वाण को आप लोग वहाँ पे मैंने आपको पहले पढ़ाया था तो निरोध बताया था, है ना, कि रोकना पॉसिबल है, तो निर्वाण निरोध दोनों यहाँ पे एक ही सेंस बनेगा। चौथा जो ट्रूथ ये है, तो रोकना पॉसिबल है, ठीक है, कि मैं आपको दूसरे चैनल पे जाने से रोक पाऊँ, वो रोकना पॉसिबल है। चौथा जो नोबल ट्रूथ है ये है कि ये जो निर्वाण की प्राप्ति के लिए चलना जो रास्ता है, जिसको हम लोग मार्ग बोलेंगे या मार्ग बोलेंगे, देर इज ए मार्ग, वही मार्ग जो है हमें अब अपनाना है, डिसिप्लिन में रहना है, अपलोड करने हैं ताकि आप कहीं और ना जाओ। तो दुख है, है ना, दुख का कारण है दुख, दुख का कारण समुदाय, दुख का कारण हटाना पॉसिबल है, वो होता है निर्वाण या क्या दूसरा वाला निरोध, और उस रास्ते पे चलना पॉसिबल है, उसके लिए एक मार्ग है, है ना। तो क्या है लास्ट वाला ट्रुथ, पाथ है leading to cessation of suffering, suffering खत्म करने का रास्ता है। और यहीं पे बात आती है कि जब सफरिंग खत्म करने का मार्ग है, रास्ता है, तो उसके लिए पाथ कितने हैं, तो उसके लिए जो पाथ है उसमें एट कंपोनेंट है, एट फोल्ड पाथ है, और वही जो एट फोल्ड पाथ है वही मिडिल पाथ है। सारे आपको देखिए बहुत अच्छे से कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहे होंगे मुझे लग रहा है। तो वही पहले आपके चार नोबल ट्रूथ हैं, राइट, उसके लास्ट वाला है कि मार्ग है खत्म करने का सफरिंग, और वो जो मार्ग है वही एट फोल्ड पाथ है, उसमें आठ कंपोनेंट हैं, और वही जो एट फोल्ड पाथ है वो ओवरऑल मिडिल पाथ या मध्यम मार्ग कहा जाता है। तो यहाँ पे वही बात आती है कि कौन से एट फोल्ड पाथ हैं, है ना, मिडिल पाथ वाले, तो जिससे कि आप क्या करोगे, आपके बुद्धिज्म में पहले तो ये जान लीजिए कि बुद्धिज्म में ये माना जाता है कि कर्म जो है आपके पिछले जन्म के, वो आपके रिबर्थ होगी नहीं होगी, कैसे होगी, खराब अच्छी होगी, वो सारे डिटरमाइन करते हैं। ये हिंदुइज्म जैसा है, ठीक है। आपके पास्ट एक्शन जो हैं इस जन्म में आपके कंडीशन को डिटरमाइन करते हैं, है ना। और अगर आपको ये कर्म और रीबर्थ के साइकिल से फ्री होना, निर्वाण की प्राप्ति करनी है, तो मार्ग पे जाना है, मिडिल पाथ पे जाना है, जिसके कि एट फोल्ड पाथ है, उसके आठ कंपोनेंट है। लेकिन इन्होंने यहाँ पे खाली इंग्लिश में दिया हुआ है ना, तो मैं आपको जो है पहले वो पाली प्राकृत वाली जो लैंग्वेज है उसमें बताऊँगा, फिर आपको यहाँ पे लेके आऊँगा।
वहाँ पे एट फोल्ड पाथ सुना था, हिंदी में इसको अष्टांगिक मार्ग, आठ चूंकि इसके अंग है तो अष्टांगिक मार्ग। सबसे पहला क्या है? सम्यक दृष्टि। सम्यक दृष्टि को इंग्लिश में क्या बोलेंगे? राइट व्यूज। मतलब आपके जो व्यूज हैं, जो दृष्टि होनी चाहिए, जिस तरह से आप चीज़ों को देखते हैं वो सम्यक होनी चाहिए, है ना, सही होनी चाहिए। आप यथार्थ को समझें, है ना, अपने मन से कल्पना ना करें, चीज़ों को सही से अवलोकन करें। दूसरा होता है सम्यक संकल्प। संकल्प मतलब रिजॉल्व, मतलब कि राइट रिजॉल्व। अपने जीवन में जब संकल्प लेते हैं पढ़ाई के लिए, किसी मार्ग पे चलने के लिए, तो वो जो है राइट होना चाहिए। तीसरा होता है सम्यक वाक। वाक का मतलब वॉकिंग नहीं करना है, वाक्य जिससे बना हुआ है बोलना, है ना, तो जो आपके बोलने चलने की चीज़ है वो सम्यक होनी चाहिए, राइट स्पीच बोल सकते हैं आप उसको। चौथा है सम्यक कर्मांत, है ना, कर्म चक्र से अगर आपको छूटना है तो आपके आचरण में शुद्धि होनी जरूरी है। तो इसको इंग्लिश में क्या बोलेंगे सम्यक कर्मांत को? राइट कंडक्ट। आचरण की बात हो रही तो राइट कंडक्ट। पांचवा क्या है? सम्यक आजीव। आजीव मतलब लाइवलीहुड होता है ना, आजीविका। तो सम्यक आजीव, जो आप जो है किसी को मार कर, किसी का हक मार कर, बेईमानी करके ना कमाएं। सम्यक व्यायाम। सम्यक व्यायाम का मतलब ये नहीं कि आप एक्सरसाइज करें, सम्यक व्यायाम का मतलब ये है कि आपके जो एफर्ट होने चाहिए लाइफ में वो सम्यक होने चाहिए, सही होने चाहिए। सातवां है सम्यक स्मृति। ये क्या है? सिंपल बात है, आप जो है एकाग्रता वगैरह करें, शारीरिक और मानसिक भोग विलास की चीज़ों से दूर रहें, है ना, ताकि आपकी जो है शुद्धता बनी रहे। इंग्लिश में क्या बोलेंगे? राइट रिकलेक्शन, क्योंकि स्मृति की बात हो रही है। और लास्ट में है सम्यक समाधि, है ना। उपरोक्त जो सात मार्ग हैं उसके अभ्यास से क्या करें? चित्र में एकाग्रता करें और क्या करें? निर्विकल्प, निर्विकल्प जो है आप प्रज्ञा की अनुभूति होती है। यही जो समाधि होती है, धर्म के समुद्र में छलांग लगाई जाती है। तो सम्यक समाधि का मतलब क्या हुआ इंग्लिश में? राइट मेडिटेशन, ठीक है। तो राइट व्यूज सम्यक दृष्टि, राइट रिजॉल्व सम्यक संकल्प, राइट स्पीच सम्यक वाक, राइट कंडक्ट ये क्या था? सम्यक कर्मांत, है ना, राइट लाइवलीहुड सम्यक आजीव, राइट एफर्ट सम्यक व्यायाम, राइट रिकलेक्शन सम्यक स्मृति और राइट मेडिटेशन सम्यक समाधि। समझ गए सारी चीज़ों को? जब मैंने आपको जैनिज्म पढ़ाया था तो बोला था कि महावीर ने बोला है कि गॉड नहीं होता, नहीं होता, रिजेक्ट कर दिया। बुद्धिज्म में कंफ्यूज करके रखा है। बुद्धिज्म में गॉड है कि नहीं है इस पर कोई डिस्कशन ही नहीं है। बुद्धा ने बोला ही नहीं कि गॉड है कि नहीं है। He did not mention और टॉक अबाउट गॉड। गॉड के बारे में बात ही नहीं की उन्होंने, मतलब ना एक्सेप्ट किया ना रिजेक्ट किया गॉड का एग्जिस्टेंस। उन्होंने बोला कि इन सब चीज़ों पे फोकस करने की जरूरत नहीं है, फोर नोबल ट्रूथ्स लो, अष्टांगिक मार्ग लो और जो है निर्वाण की प्राप्ति करो, यही करना है। बुद्धिज्म लेकिन इक्वालिटी में बिलीव करता था, है ना, नॉन वायलेंस में बिलीव करता था, अहिंसा में बिलीव करता था, सबके लिए प्यार में बिलीव करता था, है ना। फिर भी ये कोई एक्सट्रीम रिलीजन नहीं था अहिंसा में। जैनिज्म में एक्सट्रीमिटी थी कि आप जो है चलो भी तो झाड़ू लगाओ, खेती करो तो ये करो वो करो, निर्जीव चीज़ों में भी जान होती है, पत्थर पे चलो तो जोड़ से ना चलो कि उसको चोट लग जाएगी। जैनिज्म ऐसा नहीं था, है ना। तो जैनिज्म का इंसिस्टेंस तो अहिंसा पे था, लेकिन मॉडरेट रिलीजन था, मध्यम मार्ग था। जो इसके एट फोल्ड पाथ है वो मध्यम मार्ग है। It promoted trade and capitalism, हाँ ये सब करो। और वो क्योंकि देखिए प्रमोट किया क्यों ट्रेड और कैपिटलिज्म को, क्योंकि ये वेस्ट जनरेशन के खिलाफ था, है ना, और फ्रुगैलिटी को एडवोकेट करता था कि ठीक है बचत वगैरह करो लेकिन ट्रेड एंड कैपिटलिज्म करो। Jobs involving any form of killing लेकिन फॉरबिडन था। मीट वगैरह का व्यापार करना, वेपन का व्यापार करना, ठीक है, और, और देखिए लिकर, ये सारे पॉइजन, ऐसे ट्रेड नहीं करने थे। फिर भी तो मध्यम मार्ग हुआ, ट्रेड कैपिटलिज्म करो लेकिन गलत काम मत करो। अब यहाँ पे चूँकि, चूँकि तमिलनाडु की बुक है तो थोड़ा बहुत बुद्धिज्म इन तमिलनाडु है, जितना इंपॉर्टेंट होगा उतना पढ़ाऊंगा। देखिए तमिक्जम, तमिक्जम, तमिक्जाजम जो है उस टाइम पे तमिलनाडु की बात हो रही है। वहाँ पे तमिलनाडु में बुद्धिज्म कब आया? थर्ड सेंचुरी बीसी में ही आ गया था। क्यों? क्योंकि अशोक के इंस्क्रिप्शन जो है डेक्कन रीजन में, जो आपका थोड़ा ऊपर का रीजन है, हालांकि पूरा तमिलनाडु में नहीं, उस टाइम पे तो तमिल किंगडम एक ही था तमिक्जम, तो उसमें डेक्कन का जो एरिया है वहाँ पे तमिलनाडु में आपको जो है अशोकन इंस्क्रिप्शन मिलते हैं जिसमें बुद्धिज्म वगैरह की बात है। कुछ देखिए Buddhist complex of the fourth century C, fourth century C मतलब फोर्थ सेंचुरी एडी की बात हो रही है, कावेरी पट्टनम में आपको मिल जाएगा। ये कावेरी पट्टनम कहाँ है? देखिए ये कावेरी पट्टनम तमिलनाडु में यहाँ पे है। ये कृष्णागिरी डिस्ट्रिक्ट है, तमिलनाडु का जिला है, वहाँ पे कावेरी पट्टनम है। कावेरी पट्टनम कोई समुद्र के पास नहीं, तो आप देख रहे हैं ना थोड़ा सा नॉर्थ वाले एरिया में है ना, इतना नीचे भी नहीं पहुंचा था अशोक का कुछ। कि कैसे पता चलता है कि बुद्धिस्ट कॉम्प्लेक्स था वहाँ पे? देखिए पट्टीना पलाई नोबुरु कृष्णा जो भी है यहाँ पे वो रेफर करते हैं। यहाँ पे कई मर्चेंट ऐसे थे जो कि वेजिटेरियन थे और एनिमल सेक्रीफाइस वगैरह नहीं करते थे, वो बुद्धिस्ट लोग थे। बाकी आप जब पोस्ट संगम लिटरेचर में ये पढ़ोगे तो मणि मेघलाई जो जिसको सत्तनार ने लिखा था, ये क्या है आपका पोस्ट संगम लिटरेचर का one of the two main epics है। ये एक बुद्धिस्ट लिटरेचर है। जब आपको मैं आगे बताऊंगा आपको मणि मेघलाई डिटेल में, चिंता मत करिए, साउथ इंडियन किंगडम में तो मणि मेघलाई जिसको कि सत्तनार ने लिखा था वो एक बुद्धिस्ट लिटरेचर है। इसी तरह एक कुंडल केसी नाम की किताब थी, वो बुद्धिस्ट एपिक था, अभी ये एक्सटिंक्ट हो चुका है। Kanchipuram in the early Christian era, मतलब एडी की जब बात करें, जब शुरुआत की हंड्रेड एडी, दो सौ एडी के आसपास, तो बुद्धिस्ट का वो देखिए फ्लरिशिंग सेंटर था कांचीपुरम। याद रखिएगा कि नालंदा यूनिवर्सिटी जो आपके बिहार में थी, नालंदा जिले में है ना, वहाँ पे दीनंगा, दीननाग है ना, दीननाग और देखिए धम्मपाल, धर्मपाल नहीं बोल रहा हूँ, धम्मपाल और दीननाग जो थे फेमस नालंदा यूनिवर्सिटी के वहाँ पे चीफ रहे थे। और ये दोनों जो हैं स्कॉलर तमिलनाडु के कांचीपुरम से आए थे। इनको याद रखिएगा, दीननाग और ध-, ये जो धम्मपाल हैं ये दोनों तमिलनाडु के कांचीपुरम से होकर नालंदा यूनिवर्सिटी में आए थे और इन्होंने नालंदा यूनिवर्सिटी की कमान संभाली थी। बाद में जब इंडिया में वेन-, ह्वेनसांग आता है आपके चाइना से, तो जब उस तमिलनाडु को विजिट करता है तो अपने ट्रेवल अकाउंट में मेंशन करता है कि वहाँ पे कई सारे अशोक के बनाए हुए कांचीपुरम में स्तूपास मिले थे मुझे। इनफैक्ट अब बुद्धिस्ट टेम्पल जो है नागपत्तिनम में भी था और वो एक चाइनीज रूलर के रिक्वेस्ट पे बनाया गया था। पल्लव किंग जब नरसिम्हवर्मन, जब पल्लवा किंगडम पढ़ाऊंगा तो चिंता नहीं, वहाँ पे हो जाएगा। पल्लव के किंग थे नरसिम्हवर्मन टू, उनको रिक्वेस्ट आई चाइना से एक रूलर की आप जो है नागपट्टिनम में हमारे लिए, ये 695 से 722 के बीच इन्होंने रूल किया था, हमारे लिए एक बुद्धिस्ट टेम्पल बना दो, और उन्होंने बनवाया था नागपट्टिनम में। तो नागपट्टिनम कहाँ है? ये एरिया देख रहे हैं यहाँ पे, एकदम समुद्र के पास ये नागपट्टिनम है।
और वो नागपट्टिनम जो है अभी जिला बन गया, नागपट्टिनम डिस्ट्रिक्ट ही है। देखिए प्रोमिनेंस जो था नागपट्टिनम का बहुत ज़्यादा, जो मेडिवल चोला जो बाद में आए थे नाइन्थ से ट्वेल्थ सेंचुरी, उस टाइम पे बहुत ज़्यादा था, क्योंकि वो उनका एक नेवल एक्सपेडिशन के लिए, कॉमर्स के लिए सेंटर की तरह काम करता था। नागपट्टिनम का जब बन गया मोनास्ट्री वगैरह, तो उसको चाइनीज़ मॉन्क एक थे वू हिंग, उन्होंने विजिट किया था इस मोनास्ट्री को। ऑल्सो देखिए एक हज़ार छः ए डी के आसपास, वन थाउजेंड सिक्स ए डी के आसपास एक जो आपके राजा राजा वन चोल थे आपके तमिलनाडु में जो रूल करते थे, और बाकी जो श्री विजया थे किंग, श्री विजया के किंग थे। श्री विजया मतलब उस टाइम पे इंडोनेशिया वगैरह का एरिया है ना, मलय वाला। ये देख रहे हैं ना, एंशियंट टाइम पे ये श्री विजया था, ये देखिए इंडोनेशिया का एरिया है, है ना। ये ऐसा हिंदू नाम श्री विजया वगैरह इसलिए पड़ा है क्योंकि जब आपके चोल वगैरह थे तो उन्होंने अपने हिसाब से वहाँ पे राजा बनाए थे, हिंदुइज्म को फैलाया था, तो आपको कई टेम्पल्स भी मिल जाएंगे हिंदू लोगों के वहाँ पे। तो जो श्री विजया के किंग थे मरा विजो, क्या लिखा हुआ है, मरा विजयो टुंगा वर्मन, उन्होंने बुद्धिस्ट टेम्पल जो नागपट्टिनम में उन्होंने भी बनवाया था, है ना। तो कई बार नागपट्टिनम में बुद्धिस्ट टेम्पल बने, तो इट इज़ कॉल्ड, वो जो टेम्पल का कॉम्प्लेक्स है उसको क्या बोलते हैं, सूलामणि वर्मा विहार। क्योंकि देख रहे हैं ना ये वर्मन इनके लगा हुआ है, तो इसीलिए सूरा सूलामणि वर्मा विहार। ये तो हो गया, सारी पराकाष्ठा हो गई बुद्धिज्म के डिक्लाइन कैसे होता है। देखिए सबसे पहले तो इनमें कई सारे डिवीजन हुए, मैंने आपको सारे ऑलरेडी बता दिए। सबसे पहले अगर बात करें तो मैंने आपको पहले ही बताया था यहाँ पे कि उसके विनय पिटक के आधार पे एक बार झगड़ा हो गया, तो उस टाइम पे डिवीजन हो गया महासांघिक के बीच में और जो अस्थरविद हैं उसके बीच में। बाद में देखिए हीनयान महायान भी निकला, वज्रयान भी निकला गुप्त एम्पायर के एंड के टाइम पे, तंत्रयान भी आ गया इसमें, और ये देखिए सहजयान भी आ गया। ये सारे जो Art & Culture में डिस्कस होंगी, इससे जो ओरिजिनलिटी थी बुद्धिज्म की वो काफ़ी खो गई है ना। दूसरी बात की मैंने आपको बताया था कि पाली और प्राकृत में पहले लिखा जाता था क्योंकि वही स्पोकन लैंग्वेज था, उसी में इनकी किताबें लिखी जाती थी ये। लेकिन जो कनिष्क आता है तो वो बोलता है कि नहीं संस्कृत में ट्रांसलेट करो, वहीं से कॉमन पीपल के साथ इनका जो है टच जो है कम हो जाता है। पाली और प्राकृत ने बुद्धिज्म को बहुत ज़्यादा नॉर्थ इंडिया में फैलाया था इन लैंग्वेजेस के कारण। लेकिन जैसे ही कनिष्क आता है, फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल होता है, और सारे को बोलता है ट्रांसलेट करो, सारे विनय पिटक वगैरह को, अभिधम्म पिटक को, और वो संस्कृत में ट्रांसलेट करवा देता है। उसी टाइम पे संस्कृत जो है कॉमन पीपल के लिए मुश्किल हो जाती है, अनइंटेलिजिबल हो जाती है कॉमन पीपल के लिए। ऑल्सो आपको मैंने पहले बताया था कि बुद्धिज्म को बहुत ज़्यादा रॉयल पैट्रोनेज था, लेकिन हमेशा था क्या? नहीं। देखिए हर्षवर्धन के टाइम वगैरह तक Buddhism lost its royal patronage after Harshavardhana. Harshavardhana के देखिए जो आपके गुप्त पीरियड वगैरह आया, वो लोग हिंदुइज्म को बहुत बढ़ावा देते थे, लेकिन उन्होंने बहुत दबाया नहीं था बुद्धिज्म को, फ्रीडम दी थी। लेकिन हर्षवर्धन के बाद जो है कई लोग जो हैं उस पर अटैक भी करने लगे। जब मिडिवल आता है बाहर से तो फिर तो उसका पूरा सब कुछ खत्म कर देते हैं, नालंदा वगैरह को तबाह कर देते हैं। तो हर्षवर्धन के बाद क्या होता है कि वैदिक रिलीजन जो था हिंदुइज्म का, उसको रॉयल पैट्रोनेज मिलने लगा। खास करके अभी देखिए स्टार्ट जो हुआ तो हर्षवर्धन के पहले से ही हो गया था। पुष्यमित्र शुंग जो थे और बाद में जो आपके लेटर इंपेरियल गुप्त थे, वो देखिए वैदिक रिलीजन को बहुत ज़्यादा पैट्रोनेज देते हैं। फिर जब बाद में मिडिवल टाइम में और इनफैक्ट जब शंकराचार्य के टाइम पे सिक्स से लेके एट सेंचुरी के एडी के अराउंड भक्ति मूवमेंट होने लगे, बाद में रामानुजा, रामानंद ये लोग आए, तो उनके कारण जो है वैदिक रिलीजन बहुत ज़्यादा अपनी ग्लोरी जो है रिस्टोर कर पाया और बुद्धिज्म थोड़ा कम हो गया। फिर बाद में क्या होता है, इन्वेजन्स भी होते हैं बाहर से, तो हून्स आते हैं, वो तो डेथ ब्लो दे देते हैं, बुद्धिज्म को तबाह कर देते हैं। हून के दो चीफ थे, तोरामन और मिहिरकुल। इन लोगों ने क्या किया कि बुद्धिज़्म के लिए इनके मन में बहुत ज़्यादा हेटरेट था, है ना, और उन्होंने बुद्धिस्ट को नॉर्थ वेस्ट इंडिया से एकदम फिनिश कर दिया। इसके बाद और क्या होता है कि जो राजपूत रूलर्स थे बाद के, राजपूत आते हैं 900 एडी और 1000 एडी के आसपास, राजपूत एक मिक्स करके बोलते हैं बना है, क्षत्रिय जो पहले थे उनके साथ बाहर के अटैकर वगैरह जो भी फाइटिंग क्लास थी उनसे मिलके, तो उन्होंने क्या किया कि इनको ये प्रॉब्लम थी कि राजपूत तो वायलेंस करते थे, उनको लड़ना पड़ता था, वॉरियर क्लास थी, और बुद्धिज्म में तो नॉन वायलेंस की बात थी, तो राजपूतों को ये चीज़ पसंद नहीं आई, है ना। तो उन्होंने वैदिक रिलीजन को देखिए प्रोफेस करना शुरू किया, उसी के शरण में गए, और वो रूलिंग क्लास थे तो पैट्रोनाइजेशन तो पूरा जो है आपको वैदिक रिलीजन को मिल गया राजपूतों का, बुद्धिस्ट को नहीं मिला। कुछ लोगों ने तो प्रोसिक्यूट भी किया बुद्धिस्ट को, समझ गए, ऐसे हुआ। और फाइनली क्या होता है आपके जब अरब और तुर्क जब आपके तुर्क जब आते हैं इंडिया में, तो उन्होंने बुद्धिस्ट मॉन्क को पूरा यहाँ से भगा दिया, उनके जो था नालंदा वगैरह सबको तोड़ दिया, फोड़ दिया, और इसी कारण बुद्धिस्ट मॉन्क कई जो है नेपाल, तिब्बत, सिलोन में उन्होंने शरण ले ली, और इस तरह इंडिया में बुद्धिज्म जो है फेड हो गया। इसके साथ हमारा चैप्टर फिनिश होता है, और जब हम अगले लेक्चर में मिलेंगे तो तमिलनाडु का फोर्थ चैप्टर पढ़ेंगे। अगर आपको लेक्चर अच्छा लगा और सारी चीज़ें समझ में आई हों तो आप जो है इस वीडियो को लाइक कर दें। बाकी अगर आपने चैनल नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, और आपसे रिक्वेस्ट है कि आप अपना बेल आइकन में ऑल नोटिफिकेशन करके ओपन कर लें, सेटिंग वगैरह ठीक कर लें, ताकि आपको नोटिफिकेशन आती रहे, आप वीडियो मिस ना करो। धन्यवाद आपका, शुक्रिया, टाटा, बाय बाय।